बोलिए सदगुरु देव की जय। आज सदगुरु Kabir साहेब की 626वीं कबीर जयंती मनाने के लिए हम सब लोग यहाँ पर एकत्रित हुए हैं। हमारे इस कार्यक्रम में आए हुए सभी पूज्य संतों, सम्माननीय सज्जनों एवं माताओं बहनों का हार्दिक स्वागत है। इस कार्यक्रम में हम संतों के सुंदर विचार और उनके भजनों से लाभान्वित होंगे। कार्यक्रम के प्रारंभ में आइए सबसे पहले हम संत श्री vinay saheb का भजन सुनते हैं, उसके बाद फिर संतों के विचार श्रवण करते हैं। बोलिए सदगुरु देव की जय।
बोलिए सदगुरुदेव की जय। कर जोरे अर्जी करूं, चरण नवाऊं शीस, पल पल गुरु के बंदगी, सतगुरुदेव बख्शीश। जय जय सतगुरु Kabir प्रभु मम प्यारे, चरणों में शीश तुम्हारे। जय जय सतगुरु Kabir प्रभु मम प्यारे, चरणों में शीश तुम्हारे। चरणों में शीश तुम्हारे, चरणों में शीश तुम्हारे। जय जय सतगुरु Kabir प्रभु मम प्यारे, चरणों में शीश तुम्हारे, चरणों में शीश तुम्हारे। ते भटक रहे विषयावन में, बहुत क्षण काट चुभे तन में। थे भटक रहे विषयावन में, बहुत क्षण काट चुभे तन में। हा हाय हाय में बीत रहे दिन सारे, हा हाय हाय में बीत रहे दिन सारे। चरणों में शीश तुम्हारे। जय जय सतगुरु Kabir प्रभु मम प्यारे, चरणों में शीश तुम्हारे, चरणों में शीश तुम्हारे।
तम अंधकार में भान मिले, बहते सागर में आन मिले। तम अंधकार में भान मिले, बहते सागर में आन मिले। अत पीड़ित रोग में वैद्य मिले सुख कारे। अत पीड़ित रोग में वैद्य मिले सुख कारे। चरणों में शीश तुम्हारे। जय जय सतगुरु Kabir प्रभु मम प्यारे। चरणों में शीश तुम्हारे, चरणों में शीश तुम्हारे। मन से सब मद को हरण किए, जीवन बैराग सुभरण किए। मन से सब मद को हरण किए, जीवन बैराग सुभरण किए। नित्य अक्षय कोश बीजक धन दे टक सारे। चरणों में शीश तुम्हारे। जय जय सतगुरु Kabir प्रभु मम प्यारे। चरणों में शीश तुम्हारे, चरणों में शीश तुम्हारे, चरणों में शीश तुम्हारे। जय जय सतगुरु Kabir प्रभु मम प्यारे। चरणों में शीश तुम्हारे, चरणों में शीश तुम्हारे। जीवन मेरा सुखमय होवे, मन रुज सुख आशा क्षय होवे। जीवन मेरा सुखमय होवे, मन रुज सुख आशा क्षय होवे। तो ज्ञान आन पे चढ़ के हूँ भव पारे। तो ज्ञान आन पे चढ़ के हूँ भव पारे। चरणों में शीश तुम्हारे। जय जय सतगुरु Kabir प्रभु मम प्यारे। चरणों में शीश तुम्हारे, चरणों में शीश तुम्हारे। सन्मुख दुख दृष्ट महान रहे, बैराग चढ़ा।
आसान रहे, सन्मुख दुख दृष्टि मान रहे, वैराग चढ़ाया शान रहे, अभिलाष रहे मुक्ति पद में एक तारे, अभिलाष रहे मुक्ति पद में एक तारे, चरणों में शीश तुम्हारे। जय जय सतगुरु Kabir प्रभु मम प्यारे, चरणों में शीश तुम्हारे, चरणों में शीश तुम्हारे, चरणों में शीश तुम्हारे, चरणों में शीश तुम्हारे। जय जय सतगुरु Kabir प्रभु मम प्यारे, चरणों में शीश तुम्हारे, चरणों में शीश तुम्हारे। बोले सदगुरुदेव की जय।
परम पूज्य सदगुरु श्री अभिलाष साहेब जी की रचना यह भजन अभी हम संत श्री vinay saheb जी के द्वारा श्रवण कर रहे थे, जो बहुत ही मार्मिक और प्रासंगिक था। अब हम भजनों का कार्यक्रम यहीं पर समाप्त करते हैं। आगे विचार सुनेंगे और विचार रखने के लिए हमारे बीच उपस्थित हो रहे हैं Kabir पारख संस्थान से पधारे हुए श्री कमलेश साहब। आप अपने सुंदर विचारों से इस अवसर पर हम सबको लाभान्वित करने का कष्ट करें।
परम पूज्य गुरुदेव जी, अर्चनीय वंदनीय मुद मंगलमय संत समाज, सभा में विराजमान सम्माननीय सत्संग प्रेमी सज्जनों एवं श्रद्धामती देवियों, आप लोगों के समक्ष कुछ देर कुछ कहने का प्रयास करूंगा। भारतवर्ष की काशी नगरी में लहरतारा नामक तालाब के किनारे कमल फूलों की सुकोमल सैया पर एक नवजात शिशु मिला, जिसे नीरू और नीमा दंपति जुलाहों ने पालन पोषण किया। इसी शिशु को हम Kabir के नाम से जानते हैं। Kabir का अर्थ है महान, श्रेष्ठ, बड़ा। जैसा अर्थ है वैसा उनमें महान गुण भी था।
लोक कहावत है कि सदगुरु Kabir साहेब भगवान नहीं मानते हैं, जाति नहीं मानते हैं, धर्म नहीं मानते हैं, लेकिन सदगुरु Kabir साहेब का जीवन व्यक्ति, परिवार, समाज, राष्ट्र एवं संपूर्ण विश्व के लिए एक प्रेरणा का स्रोत है। सदगुरु Kabir साहब भावुकता में कोई बात नहीं करते हैं, अंधविश्वासपूर्ण बात नहीं कहते हैं। सदगुरु Kabir साहब भगवान को भी मानते हैं, जात भी मानते हैं, धर्म भी मानते हैं, लेकिन उनके मानने का ढंग अलग है। उनके मानने का ढंग यथार्थ है, सत्य है। लोग कहते हैं कि सदगुरु Kabir साहब भगवान नहीं मानते, तो जो लोग भगवान मानते हैं, यहाँ उत्तर प्रदेश में राम को मानते हैं ज़्यादा, कृष्ण को मानते हैं। महाराष्ट्र में चले जाइए तो वहाँ कोई दूसरे भगवान मानते हैं, दक्षिण भारत में कुछ और मानते हैं, कोई दुर्गा मानते हैं, कोई काली मानते हैं, पूजते हैं। हमारे भारत ही नहीं, विश्व में अगर आप चले जाएं तो राम, कृष्ण, दुर्गा का नामो निशान ही नहीं है। यहीं के लोग जा जा करके वहाँ संप्रदाय फैलाए हैं, बताए हैं, राम की महिमा बताए हैं, भगवान की महिमा बताए हैं, तो कुछ लोग जानते हैं। और वहाँ के जो लोग ईश्वर मानते हैं, जो उनके सदग्रंथ है, मजहब है, यहाँ के लोग नहीं जानते हैं। लेकिन Kabir साहब ने जिस भगवान को बताया है, जिस भगवान को लखाया है, वो सार्वभौमिक है। लोग कहते हैं, मानते तो हैं अनेक प्रकार के, लेकिन कहते हैं भगवान एक हैं। लेकिन सदगुरु Kabir साहब यथार्थ कहते हैं कि वास्तव में भगवान एक है। उन्होंने आत्मा को ही परमात्मा बताया है, जीव को ही शिव बताया है। आप कहीं चले जाइए, भारत में, भारत के बाहर, जितने प्राणी हैं सब में आत्मा है और वही आत्मा ही परमात्मा है। तो Kabir साहब जी जो बताते हैं वो सार्वभौमिक हैं, हर जगह हैं, देश विदेश में नहीं, नभ में, जल में, थल में, जहाँ जहाँ प्राणी हैं वहाँ वहाँ जीव जीव है, जीव ही शिव है, वही आत्मा वही परमात्मा है। तो सतगुरु Kabir साहब जो ईश्वर को बताते हैं वो एक अनुभविक है, अनुभव का विषय है, अनुमान का विषय नहीं है, कल्पना का विषय नहीं है। हम यहाँ पर बैठे हैं, अगर पूछा जाए कि भगवान हैं कि नहीं हैं, तो कुछ लोग कहेंगे भगवान हैं और कुछ लोग कहेंगे भगवान नहीं हैं। कुछ लोग भगवान को मानते हैं, कुछ लोग भगवान को नहीं मानते हैं। लेकिन अगर उनसे ये पूछा जाए कि आप हैं कि नहीं हैं, तो उनमें ये कोई नहीं कहेगा कि नहीं हम नहीं हैं, सब कोई कहेगा हम तो है ही हैं। और जो लोग ये कहें कि नहीं हम भी नहीं हैं, उनको ये विश्वास नहीं है, तो वो लोग तो ऐसा ही कहते हैं जैसे कोई कहे कि मेरे जीभ नहीं है, मैं बोल नहीं पाता हूँ। अब जीभ नहीं है, अगर वो बोल नहीं पाता है, ये कहना ही उसका बोलना सिद्ध होता है। तो मैं हूँ, इससे बड़ा प्रमाण क्या हो सकता है। तो सदगुरु Kabir साहब ने यथार्थ की बात करते हैं। वो कहते हैं कि जात जात है, जात एक है, मनुष्य में की जात है, पशु पक्षियों की जात है, कुत्ते बिल्ली की जात है, ऊँट बकरी की जात है, ये जात अलग अलग है, जाति है, उसी श्रेणी श्रेणी में मनुष्य एक जाति है। इतना ही नहीं, ये तो सजीव प्राणी की बात हो गई, वो निर्जीव में भी कहते हैं कि जाति है। देखिए पेड़ पौधे हैं, इनकी अपनी जात है, कोई आम की जात है, पपीता की जात है, अमरूद की जात है, पेड़ तो सब हैं, सब अलग अलग नाम है। तो सदगुरु Kabir साहब मनुष्य जात बताते हैं, वो अंधविश्वास की बात नहीं करते हैं, भावुकता की बात नहीं करते हैं। वो ये नहीं कहते हैं कि ये ब्राह्मण हैं, ये क्षत्रिय हैं। अगर ये ये तो एक मान्यता मात्र है। सदगुरु Kabir साहब ने कहते हैं कि जो तू ब्राह्मण ब्राह्मण को जाया और राह दे काहे ना आया, जो तू तुरुक तुर्कन को जाया तो पेट ही काहे न सुनत कर आया। प्रकृति का नियम सब एक होता है, प्रकृति में जो नियम है वो सबके लिए एक होता है। मनुष्य की जो पैदाइश पैदा होता है उसका जो नियम है वो प्राकृतिक नियम वो सबके लिए एक समान है। वो चाहे इस्लाम धर्म मानता हो, चाहे बौद्ध धर्म मानता हो, चाहे यहूदी धर्म मानता हो। तो इसीलिए सदगुरु Kabir साहब ने कहा है कि जो तू ब्राह्मण ब्राह्मणी को जाया, अगर तुझे ब्राह्मण होने का अभिमान है कि मैं ब्राह्मण कुल में पैदा हुआ हूँ, तो और राह दे काहे ना आया। तो सदगुरु Kabir साहब कहते हैं कि तेरी क्या पहचान है कि तू ब्राह्मण कुल में पैदा हुआ है। जैसे सब की जो जैसे सब कोई पैदा होता है वैसे तुम भी पैदा हुए हैं। और, और मुसलमानों को भी कहते हैं कि जो तू तुर्क तुर्कन को जाया तो पेटा ही काहे न सुनत कराया। लोग कहते हैं कि मुसलमान जब पैदा होता है तब उसकी खतना करते हैं। अल्लाह ने पूरी शरीर की संरचना बना दिया है, पूरी बॉडी को इतने सिस्टमेटिक ढंग से मान लो बना दिया है, तो क्या वो उतना काम नहीं कर सकता था? इसलिए Kabir साहब जी जो बताते हैं वो यथार्थ की बात करते हैं। जात मानते हैं, वो मानव जात मानते हैं। हम लोग समझदार हैं, जरा विवेक करिए कि कोई अस्पताल में दो महिला हों, एक मुस्लिम जात की हो और एक हिंदू जात की हो, और दोनों बच्चे को जन्म दें साथ ही में, और दोनों माताएं जो हैं अचेती अवस्था में हो, उनको चेत ना हो, होश ना हो, और वहाँ पे केवल एक नर्स हो और उस कमरे में कोई ना हो। अब माताएं तो बेहोश हैं, अचेती अवस्था में हैं, और उन्हीं के बच्चे को अगर नर्स बदल दे, मुस्लिम के बच्चे को हिंदू माता के रख के यहाँ रख दे और माता के वाले को हिंदू वाले के यहाँ रख दे, बच्चे को अदल बदल दें, और उसके बाद ये राज अगर वो जीवन भर गुप्त रखे तो लोग क्या जिन्होंने उनको जन्म दिया है वो भी नहीं जान पाएंगे। हिंदू का बच्चा जो है मुसलमान के यहाँ जाएगा और मुसलमान का बच्चा हिंदू के यहाँ जाएगा, पढ़ेगा लिखेगा, पूरा जीवन जिएगा, वैसे ही संस्कार में वो ढलेगा। तो कोई आकाशवाणी नहीं होगी कि नहीं ये हिंदू के यहाँ आ गया है। इस्लाम में, धर्म में या अल्लाह कोई आकाशवाणी से उनको बताएगा नहीं, या हिंदू में कोई भगवान नहीं बताएगा। तो सदगुरु Kabir साहब जी जो बात कहते हैं वो यथार्थ की बात कहते हैं, वो अनुभव की बात करते हैं, अनुमान की बात नहीं करते हैं। वो धर्म की बात जब करते हैं, कहते हैं धर्म नहीं मानते। सदगुरु Kabir साहब तो महाधर्मात्मा थे। कहते हैं उन्हें कहा गया है कि वो तो धर्म क्षेत्र के वैज्ञानिक थे, धर्म क्षेत्र के तुम वैज्ञानिक विज्ञानी, तो कैसे धर्म का पालन नहीं करेंगे। सदगुरु Kabir साहब कहते हैं कि जहाँ दया तहाँ धर्म है। लोग धर्म मानते हैं, कोई व्रत रहता है तो धर्म मानते हैं, देवी देवता पूजते हैं तो कहते हैं हम धर्मात्मा हैं, तीर्थों में गए स्नान करने तो कहते हैं हम स्नान कर आए हैं, गंगा जी में नहाए आए हैं, हम धर्मात्मा हैं। कोई तरह तरह से धर्म करते हैं और अपने आप को कहते हैं हम सबसे बड़े धर्मात्मा हैं। लेकिन सदगुरु Kabir साहब कहते हैं कि जहाँ दया तहाँ धर्म है, जहाँ लोभ तहाँ पाप, जहाँ क्रोध तहाँ काल है, जहाँ क्षमा तहाँ आप। तो जहाँ धर्म है, दया है, वहीं धर्म होता है। एक दयालु आदमी धर्मात्मा होगा। अगर वो दयालु है तो हिंसक नहीं होगा, वो हिंसा नहीं करेगा। एक दयालु आदमी सबके प्रति जो है प्रेम का व्यवहार करेगा, किसी के प्रति अन्याय नहीं करेगा। तो सदगुरु Kabir साहब जिस पर बताए हैं, जिस पर बोले हैं, चाहे धर्म पर बोले हों, चाहे जात पर बोले हों, चाहे ईश्वर पर बोले हों, वो बिल्कुल यथार्थ बोल रहे हैं और अनुभव की बात बोले हैं। तो सदगुरु Kabir साहब की आज कबीर जयंती है, हम लोग सब यहाँ आए हैं। सदगुरु Kabir साहब ने कहा है, जो तू चाहे मुझको छाड़ सकल की आस, मुझ ही ऐसा होए रहे सब सुख तेरे पास। सदगुरु Kabir साहब कोई अपना मंदिर मजहब नहीं तैयार किए हैं, उन्होंने शुद्ध मानवता का पाठ पढ़ाया है। उन्होंने कहा कि अगर तू सुख शांति चाहता है, जो तू चाहे मुझको तो छाड़ सकल की आस, तू सारी वासनाएं कामनाएं छोड़ करके, त्याग कर कर शुद्ध मानवता सद्गुणों का आचरण करो, इसी में तुम्हारा कल्याण है। आज हम स्वस्थ शरीर पाए हैं, सद्गुरु पाए हैं, अच्छा सदग्रंथ पाए हैं, इतना अच्छा अवसर है, इसमें हम अपना कल्याण कर लेना चाहिए। नहीं तो जीवन एक एक दिन निकलता है और व्यतीत हो जाता है। हम यहाँ पर बैठे हैं, कोई का जीवन एक हिस्सा बीत गया, कोई का दो हिस्सा, किसी का तीन हिस्सा, और समझ नहीं पाए हैं। इतने दिन बीत गया और इतनी जल्दी जीवन हमारा ख़त्म हो गया और जो शेष जीवन है वो भी बीत जाएगा। इसलिए हम सबको चाहिए कि इस कबीर जयंती के अवसर पर हम संकल्प लें कि हम अपने जीवन को निर्दोष बनाएंगे और अच्छा अच्छा से जीवन व्यतीत करेंगे। इन्हीं शब्दों के साथ मैं अपनी वाणी को विराम देता हूँ। बोलिए सदगुरुदेव की जय।
बहुत थोड़े में और मार्मिक Kabir संदेश को हमने श्री कमलेश साहब के द्वारा सुने और अब आगे विचार रखने के लिए हम निवेदन करते हैं संत श्री prshant saheb से कि आप अपने सुंदर विचारों से हम सबको लाभान्वित करने का कष्ट करें।
बोलिए सदगुरुदेव की जय।
परम पूज्य गुरुदेव जी, अर्चनीय वंदनीय मुद मंगलमय संत समाज, धर्म प्रेमी सज्जनों, माताओं बहनों, मेरे लिए आदेश हुआ है, आदेश का पालन करते हुए कुछ देर कुछ बातें प्रस्तुत है। सदगुरु Kabir साहब की आज जयंती है, उस उपलक्ष्य में हम सब यहाँ पर हैं। आप सब आए और बड़े उत्साह के साथ, बड़े भाव के साथ आप सब आए हैं। अभी बाहर जयकारा भी लगाए। सदगुरु Kabir साहब जैसे सूर्य के समान महापुरुष मिलना बड़ा कठिन है। वे आग थे आग, और पानी थे पानी। पानी के समय में बिल्कुल शीतल, पानी से तात्पर्य है बिल्कुल शीतल, और आग से तात्पर्य है कि कोई भी कूड़ा कचरा बचने वाला नहीं उनके सामने। जो भी उनको स्वीकारा है सच्चे दिल से, निश्चित है और निर्मलता का अनुभव किया है, और वही हमें भी अनुभव करना है। सदगुरु Kabir साहब एक साखी में कहते हैं, ताकि पूरी क्यों परे जाके गुरु ना लखाई बाट, ताके बेड़ा बूढ़ हैं फिर फिर अवघट घाट। बहुत ही सरल साखी है, इसमें सदगुरु की महत्ता बताई गई है। हमारे जीवन में गुरु क्यों करना चाहिए उस पर दर्शाया गया है। साहेब कहते हैं, ताकि पूरी क्यों परे जाके गुरु न लखाई बाट। उसकी पूरी कैसे हो सकती है, वो पूरा सुख शांति का अनुभव कैसे कर सकता है जहाँ गुरु की महत्ता नहीं समझी जाती है, गुरु को अपने जीवन में स्वीकारा नहीं जाता है। कुछ लोगों के मुख से सुनने को मिल जाता है कि गुरु करने की क्या ज़रूरत है, हम स्वयं अध्ययन कर लेते हैं और पुस्तकें पढ़ लेते हैं, प्रवचन सुन लेते हैं, और हमारा विवेक ही गुरु है, ऐसा लोगों की मान्यता है। और गुरु से फिर ऐसे लोग बहुत दूर रहते हैं। लेकिन ये ध्यान देना है हमें, एक पंचर सीखने के लिए भी हमें गुरु की ज़रूरत पड़ती है। पंचर बनाना सीखना है तो कोई उस्ताद की ज़रूरत है, गुरु की ज़रूरत है। ऐसे ही और भी आप सोच सकते हैं। विद्या अर्जन आप किए हैं, डिग्री हासिल किए हैं, आज अपने को कुछ योग्यता पर महसूस कर रहे हैं तो गुरु का ही उसमें खेल है। गुरु के माध्यम से ही आप जाने हैं। गुरु ना मिले होते तो आज जो बोल रहे हैं आप वो भी ना बोल पाते। कोई बच्चा जन्म लेते ही किसी जंगल में पड़ जाए, उसे किसी तरह मानो पल जाए, पल तो जाएगा, बड़ा तो हो जाएगा, चेहरा मनुष्य जैसा ही रहेगा, लेकिन वो शब्दों का ज्ञान नहीं रहेगा। वो माता पिता के द्वारा पाला जाता है, माँ बाप के पास रहता है, लोगों का साहचर्य उसे मिलता है, तो शब्दों का ज्ञान अपने आप हो जाता है। अमेरिका में आप देख सकते हैं, अनुभव कर सकते हैं, कोई बच्चा पैदा होता है तो धीरे धीरे उसे इंग्लिश पढ़ाने या इंग्लिश मीडियम में भेजने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, वो स्वतः इंग्लिश सीख जाता है, क्योंकि वहाँ की भाषा ही वही है। और अपने क्षेत्र में, यहाँ भारत में हिंदी सीख जाते हैं लोग, उन्हें हिंदी सिखाने की बहुत ज़रूरत नहीं पड़ती है। कुछ शब्द ऐसे हैं जो कठिन हैं, उसे मास्टर के द्वारा प्राप्त करना पड़ता है। मास्टर बनने के लिए मास्टर की ज़रूरत होती है, वकील बनने के लिए वकील की ज़रूरत होती है। ऐसे ही इंजीनियर बनने के लिए इंजीनियर की ज़रूरत होती है। विद्वान बनने के लिए, विद्वता प्राप्त करने के लिए किसी विद्वान की ज़रूरत होती है। सब जगह लोग इस बात को समझते हैं और उसके लिए मेहनत भी करते हैं, काम भी करते हैं, यहाँ तक कि पैसा धन सब कुछ लगाते हैं। लेकिन जब गुरु भक्ति की बात आती है, संतों की संगत की बात आ जाती है, तो वहाँ कतराते हैं, बचते हैं। साहब कहते हैं ताकि पूरी क्यों परे, जाके गुरु न लखाई बाट। उसकी पूरी नहीं हो सकती है जिसे गुरु ने रास्ता नहीं बताया, ज्ञान नहीं दिया है, वो दीक्षित नहीं है, शिक्षा में ही सीमित है। शिक्षा और दीक्षा में ये अंतर है।
शिक्षा भौतिकता का ज्ञान, शिक्षा से हमें भौतिकता का ज्ञान मिलता है और दीक्षा से अध्यात्म का ज्ञान मिलता है, आंतरिक ज्ञान मिलता है। बाहर से उसमें हटने की बात बताई जाती है, मोह ममता छोड़ने की बात बताई जाती है। मोह ममता छोड़ करके ही हमें सुकून का अनुभव मिलता है। जब आप नींद लेने जाते हैं तो बच्चे का मोह, परिवार का मोह, पति का मोह, पत्नी का मोह छोड़ करके हट जाते हैं, एकांत में चले जाते हैं, आंख मूंद लेते हैं, सोचना बंद कर देते हैं, तब सुकून का अनुभव करते हैं, बढ़िया नींद पाते हैं। बस ऐसे ही पूरी हमारी तब हो सकती है जब गुरु का ज्ञान हम में होगा। गुरु का ज्ञान पाने के लिए सदगुरु Kabir साहब एक साखी और कहते हैं, जाना नहीं बूझा नहीं समुझ किया नहीं गौन, अंधे को अंधा मिला राह बतावे कौन। जाना नहीं बूझा नहीं, स्वयं जानकारी भी प्राप्त नहीं किया और गुरु के द्वारा दीक्षित होकर के सत्संग करके उस पर विचार भी नहीं किया। जाना नहीं बूझा नहीं समुझ किया नहीं गौन, और विचार करके उस पर चलने का भी प्रयास नहीं किया। फिर इस, इस परिवेश में क्या होगा? अबोधी को अक्सर अबोधी ही लोग मिलते हैं, सज्जन को सज्जन मिलते हैं, दुर्जन को दुर्जन मिलते हैं। देखा जाता है कि जहाँ जैसी सा, जैसा भाव होता है वैसे लोग मिलते हैं। तो हम अबोधी अगर बने रहेंगे तो निश्चित है हमें अबोधी लोग मिलेंगे। अर्थात हमारा हृदय की जो आँख है, हमारे हृदय की जो आँख है वो फूटी रहेगी, तो निश्चित है वैसे लोग हमें मिलेंगे। तो अंधे को अंधा मिला राह बतावे कौन? अबोधी ही अबोधी को मिलता है, और फिर उसे राह कौन बताएगा, रास्ता कौन बताएगा, किस ढंग से वो आगे बढ़ सकता है? आगे बढ़ने के लिए हमें, जैसे विद्यार्थी को अगर पढ़ना है, डिग्री हासिल करना है, तो ऐसे बच्चे की संगत करना होगा जो पढ़ने में तेज हो। निश्चित है फिर वो भी आगे बढ़ सकता है। अगर वह बच्चा गोली खेलने वाले, गाली देने वाले, झगड़ालू बच्चे की अगर संगत करेंगे तो पढ़ नहीं सकता है। व्यर्थ में इधर उधर बकवास करने वालों की संगत करेंगे तो पढ़ नहीं सकते हैं। अगर उन्हें पढ़ना है तो कोई ऐसे बच्चे की संगत करें जो पढ़ने में तेज हो, ऐसे बुजुर्गों की संगत करें जो सही शिक्षा, सही संस्कार देता हो, तभी हम, तभी वो बच्चा आगे बढ़ सकता है और हम अपने मंजिल को और अपने रास्ते को अच्छे ढंग से तय कर सकते हैं।
साहेब कहते हैं, ताकि पूरी क्यों परे जाके गुरु न लखाई बाट। उसकी पूरी नहीं पड़ सकती है, अर्थात उसके जीवन में शांति का अनुभव नहीं हो सकता है, उसका कल्याण नहीं हो सकता है, उसके मन में एक अच्छा अनुभव नहीं हो सकता है। अच्छा अनुभव करने के लिए हमें गुरु की ज़रूरत होती है। गुरु के ना होने से हमारा मन द्वंद्व में रहता है, दुविधा में रहता है, संशय में रहता है। कहा जाता है एक बौद्धिक संतोष होता है, एक हार्दिक संतोष होता है, हृदय से संबंधित संतोष होता है। बौद्धिक संतोष, आप देवी देवता भगवान भवानी भूत प्रेत से बचे हैं तो आपको बौद्धिक संतोष होगा, मन में काफ़ी निर्भयता रहेगी, मन भटकेगा नहीं, डरेगा नहीं, निर्भय रहेगा। और हार्दिक संतोष, हृदय को संतोष तब मिलता है जब आपके अंदर क्रोध नहीं होता है, लोभ नहीं होता है, मोह नहीं होता है, और कुछ ऐसे विचार आप रखते हैं जिससे मन शांत होता है। वो विचार है भक्ति से संबंधित। भक्ति करने वाला विनम्र होता है। जब आपको बोध होता है, ज्ञान होता है, गुरु की संगत मिल जाती है, तो निश्चित है आपको यह जानकारी हो जाती है, इतने बड़े सूर्य को कोई जानदार प्राणी निकल नहीं सकता है। आपको जानकारी हो जाएगी, बोध हो जाएगा, तो काफ़ी मन हल्का रहेगा। कोई प्राणी बिना यंत्र के, बिना साधन के उड़ नहीं सकता है। कोई गुरु बाबा अपने मंत्र के बल पर किसी, किसी भैंसे को मंत्र नहीं बुलवा सकता है, ये जानकारी हो जाएगी। क्योंकि संतों से जुड़ करके जो आपको बोध होगा, ज्ञान होगा, तो उसमें काफ़ी आप हल्के रहेंगे, महसूस अच्छे, अच्छा महसूस करेंगे। जब अच्छा महसूस करेंगे तो निश्चिंत रहेंगे। एक साखी और Kabir साहब की आप सुने होंगे, माता मरे तो एक फल, पिता मरे फल चार, भाई मरे तो हानि है, कहें Kabir विचार। माता ममता जब मर जाती है तो एक फल की प्राप्ति होती है। वो फल क्या है? शांति। वो फल क्या है? निश्चिंतता। जब ममता ही नहीं हमारे पास तो निश्चित है आप निश्चिंत रहेंगे, और निश्चिंत व्यक्ति ही शांति पाता है, और शांति से संबंध रखने वाला व्यक्ति ही निर्भय रह पाता है। तो हमें ममता को मारना है। ममता को मारने वाला व्यक्ति ही गुरु का प्रेमी होता है, सरल होता है। भाई माता मरे तो एक फल, पिता मरे फल चार। पिता मर जाने के बाद चार फल की प्राप्ति होती है।
पिता, कोई यह ना सोचे कि हमारा पिता मर जाए तो हमें चार फल की प्राप्ति मिलेगी, होगी। पिता का मतलब यहाँ पर अहंकार। अहंकार मर जाने पर आदमी विनम्र हो जाता है। अहंकारी आदमी कभी संतों के पास नहीं जा सकता है, कभी सज्जन के सामने वो झुक नहीं सकता है, हर समय अकड़ा रहेगा। कुछ ऐसे शब्द उसके निकलेंगे जिसमें केवल दूसरे के लिए तुच्छता का भाव होगा, दूसरे से घृणा का भाव होगा। कुछ ऐसे उसके मुख से निकलेंगे जिससे केवल उसे दुख का ही अनुभव होगा। तो पिता मरे फल चार। चार फल क्या है? अर्थ, धर्म, काम और मोक्ष। पिता अहंकार है और अहंकार मर जाने के बाद लगभग हम पूरी मनुष्यता में जीते हैं। यहाँ चार फल का तात्पर्य यही है कि पूर्ण मनुष्य हो जाना। आपके पास पर्याप्त धन भी रहेगा, आप दयालु रहेंगे, क्योंकि धर्म वही कर सकता है जो दयालु होता है। सदगुरु Kabir ने कहा, दया राख धर्म को पाले, जग से रहे उदासी, अपना सा जीव सबका जाने, ताहि मिले अविनाशी। अविनाशी का अनुभव करने के लिए हमें दया रखना पड़ता है, और जो दयालु होता है निश्चित है वही धार्मिक माना जाता है। आज धार्मिक कौन? दुनिया के लोग धार्मिक किसको मानते हैं? थोड़ा घंटी बजा लेता होगा, पूजा कर लेता होगा, आरती घुमा लेता होगा, तमाम पत्थर के मूर्ति रोड के किनारे खड़े हैं वहाँ पर शीश झुका देता होगा, यही उसका माने धर्म है, यही अपना वो धर्म मानता है। फिर वो गाली बकता हो, तम्बाकू खाता हो, बीड़ी पीता हो, सिगरेट पीता हो, जैसा तैसा जीवन जीता हो, मुकदमा लड़ता हो, दूसरे का डांड काट लेता हो, जैसा तैसी जिंदगी जीता हो, फिर भी वो धार्मिक माना जाता है। ऊंची जात का हो, फिर चाहे वो होटल में खाए, चाहे बोतल पिए, चाहे जैसा रहे, बस ऊंची जात का है वो, ब्राह्मण है, क्षत्रिय है, तमाम तरह की मान्यताएं हमारे अंदर घर कर गई है। इसी को हम धर्म से जोड़ दिए हैं। इतना बकरी मुर्गी काटने वाले शायद हत्या नहीं करते हैं जितना धर्म के नाम पर इतिहास गवाह है इसका, धर्म के नाम पर हत्याएं हुई है। बंधुओं, हमें धर्म को सही ढंग से समझना होगा। धर्म हमें दिल देता है, दया देता है, रहम देता है, प्यार देता है, स्नेह देता है, एक दूसरे से जोड़ता है। वो धर्म नहीं जो एक दूसरे से तोड़े, जाति पात के नाम पर एक दूसरे से दूर कर दे, वो धर्म नहीं माना जा सकता है। हिंदू धर्म, जैन धर्म, Kabir धर्म, कौन कौन धर्म दुनिया में चलते हैं। ये धर्म की जरूरत है थोड़ी देर के लिए, लेकिन वास्तविक धर्म है, वास्तविक धर्म है जो दिल से दिल जोड़े।
जब लग दिल पर दिल नहीं तब लग सब सुख नाहे, चारों युगन पुकारिया सो संशय दिल माहे। जब तक दिल पर दिल नहीं मिलता है तब तक धर्म नहीं माना जा सकता है। और दिल पर दिल तभी मिलेगा, दिल पर दिल तभी होगा जब हम धार्मिक होंगे, और धार्मिक तभी माने जाएंगे जब दयालु होंगे। दयालु व्यक्ति मच्छर मारने से भी डरता है, मच्छर भी नहीं मार सकता है वो, तो बड़ी हत्याएं, दूसरे को दुख देना, ये तो कर ही नहीं पाएगा। अपने शरीर में बैठे मच्छर को भी वो धीरे से उड़ाता है। बंधुओं, हमें दयालु बनना है। अर्थ, धर्म, काम, उसकी कामनाएं भी लगभग बड़े आराम से पूरी हो जाती हैं, क्योंकि वो चाह ही नहीं रखता है। चाह गई चिंता मिटी मनवा बेपरवाह, जिनको कुछ नहीं चाहिए सोई साहन साह। वो ऐसा जीवन जीता है कि उसकी इच्छा अपने आप पूरी हो जाती है। एक पत्नी पति से बहुत कामना रखती है, सोना चांदी गहना कपड़ा लत्ता बहुत कुछ अगर चाह रखती है तो निश्चित है वो अंदर से असंतुष्ट रहेगी, दुखी रहेगी, नींद उसे नहीं आएगी। पति भी उसके लिए हैरान रहेगा, परेशान रहेगा, उसके घर के माँ बाप सास ससुर भी हैरान रहेंगे। और ऐसी नारियां ही समय से फांसी लगा करके मरती हैं और पूरे घर वालों को फंसा के चली जाती हैं। तो जो चाह ही नहीं रखता है, चाह से दूर रहता है, निष्काम भाव से अपने जीवन को जीता है, कर्तव्य का कर्तव्य करता है, कर्तव्य का पालन करता है, निश्चित है उसकी हर इच्छा पूरी हो जाती है। नकारात्मक इच्छा किसी की नहीं पूरी हुई है और न कभी पूरी होगी। साहब कहते हैं उसकी कामना भी पूरी हो जाती है। और अंतिम में ऐसे व्यक्ति हो मुक्ति का अनुभव होता है, मोक्ष है। ऐसे व्यक्ति की ही मुक्ति मुक्ति का अनुभव होता है। और साहब अंतिम में कहते हैं भाई मरे तो हानि है, कहें Kabir विचार। भाई माने भाव, देखो ये भाव है इसलिए आप दौड़े चले आए। भाव जिसके पास नहीं है वो आ करके पूड़ी खा के चला जाएगा, बाहर बैठा रहेगा, गप सप करता रहेगा और अंदर से सही लाभ नहीं ले पाएगा। यहाँ पर आए हैं आए हैं बस वो कुछ रिश्ते नाते निभाने के लिए, चलो वहाँ पर फलाने आएंगे मिल लेंगे, चलो वहाँ पर फलाने जगह के रिश्तेदार आएंगे मिल लेंगे, यही भावना से वो लोग आते हैं। लेकिन जिसकी भावना है, सत्संग से जुड़ी है, संतों से जुड़ी है, वो निश्चित है अच्छे ढंग से एकाग्रचित से बैठ करके सही मायने में सदगुरु संतों से अपने जीवन में लाभ लेते हैं। तो मैं कह रहा था भाई भाई मरे तो हानि है, जहाँ भाई माने भाव मर गया वहाँ कुछ नहीं है, मनुष्यता ही खत्म हो जाती है। इसलिए अपने भाव को बरकरार रखें, जिंदा रखें, क्योंकि भाव है तो रिश्तेदार आएंगे, संत आएंगे, गुरुजन आएंगे। और जहाँ भाव है वही सत्संग है, जहाँ भाव है वही संतों की कंठी है। लोग कंठी धो करके खूंटी में टांग देते हैं, फिर कोई चिंता नहीं, फिर खाते हैं बराबर, सब कुछ करते हैं। बंधुओं, भाई मरे तो हानि है, कहाँ Kabir विचार, संत गुरुजनों का यही विचार है, इस पर हमें मनन करना है। ताकि पूरी क्यों परे, जाके गुरु न लखाई बाट, ताके बेड़ा बूढ़ है फिर फिर अवघट घाट। बारंबार हम कुघाट में जाते रहेंगे, अर्थात विपरीत दिशा में, विपरीत खानी में भटकते रहेंगे। इसलिए ये मानव जीवन बड़े सौभाग्य से मिला है और सौभाग्य, सबसे बड़ा सौभाग्य है हमें संत गुरुजन मिले हैं, पारखी संत मिले हैं, क्योंकि संत गुरुजनों में भी एक से एक होते हैं, उनसे जुड़ करके हानि ही होती है। हम संतों से जुड़ करके सही मायने में लाभ लें, क्योंकि ये हमारा बहुत बड़ा सौभाग्य है। मैं सदगुरु Kabir साहब के साखी के माध्यम से कुछ बातें कहने का प्रयास किया, यहीं पर अपनी वाणी को विराम देता हूँ। एक बार जोर से जय बोलें, बोलिए सदगुरु Kabir साहब की।
अभी हम बहुत सुंदर विचार श्रवण कर रहे थे। आप लोगों के बीच थोड़ी देर कुछ विचार मैं भी रखने का प्रयास करता हूँ। आज से 626 वर्ष पूर्व काशी नगरी में एक ऐसे बालक का जन्म हुआ, नीरू नीमा नामक जुलाहे के घर में, कि वह बच्चा हमारी भारतीय सभ्यता ही नहीं, मानवता के इतिहास में अद्वितीय हो गया। उनके जैसा त्याग, उनके जैसा स्पष्ट कहने वाला और मनवाणी कर्मों की पवित्रता को लिए हुए मानवता को ऊपर उठाने के लिए अंदर से पीड़ित और अपनी आत्मशांति की उस उच्च स्थिति में ठहरा हुआ कोई दूसरा नहीं दिखाई देता। सदगुरु Kabir एक ऐसे महामानव थे जो बाहर से तो सब प्रकार से अकिंचन थे। उनके पास क्या था? झुग्गी झोपड़ी में पैदा हुए, जहाँ पर चरखा करघा चलाया जाता था, कपड़ा बुना जाता था, सुबह से ही लोग काम शुरू करते और कपड़े बेचते थे। खाने के लिए जब दिन भर काम करें, कुछ कपड़े बिकते थे, तब इकट्ठा हो पाता था दो जून की रोटी।
उनके पास कोई पैसे भी नहीं थे, कोई राजा महाराजा के यहाँ नहीं पैदा हुए थे। आप सोच सकते हैं कि हम अगर किसी धनी के घर में जन्मे होते तो हमारे लिए सुविधा होती, हमारे पास तो कुछ रुपए पैसे या प्रॉपर्टी है ही नहीं है। आप Kabir को देख लीजिए, मन की सारी व्यथा समाप्त हो जाएगी। सभी पिछड़े वर्ग के लोगों के लिए और पिछड़े वालों के लिए नहीं, जो उच्च वर्गीय हैं उनके अहंकार मर्दन के लिए, और जो पिछड़े वर्ग के लोग हैं जो हीन भावना से किसी प्रकार से ग्रसित हैं उनके हीनत्व के मर्दन के लिए Kabir संगम है। दोनों के दूरियों को वे मिटाते हैं। आप कह सकते हैं कि हम जरा पढ़े लिखे ज़्यादा होते तब कुछ कर पाते, हमारे पास तो बोलने की क्षमता नहीं है, भाषा नहीं है। Kabir को देख लीजिए, Kabir कितना पढ़े थे, उनको मौलवियों ने पढ़ाया ही नहीं। उनके पिता जो थे वे गए मौलवी साहब के पास मदरसे में कि ये मेरा बच्चा है, इसको आप अपने मदरसे में दाखिला कर लीजिए पढ़ने के लिए। तो एकदम वो आग बबूला हो गए, जुलाहा का बच्चा पढ़ेगा तो कपड़ा कौन बुनेगा, और दुत्कार करके वहाँ से निकाल दिया। मौलवी साहब नहीं पढ़ा सके Kabir साहब को। वो संकुचित भावना उस जमाने में थी। छोटी जाति के लोग जिसे छोटा कहते हैं वो करें अपना काम, नाई बाल बनाता रहे, पढ़ने लिखने की क्या जरूरत है, धोबी कपड़ा बुनता रहे और मजदूर मजदूरी करता रहे, भंगी सफाई करता रहे। पढ़ना लिखना केवल मौलवी साहब और पंडित जी के हिस्से में था, और लोग सब झाड़ू बुहारू करें, बर्तन मांजें, चूल्हा चक्की करें, खेती करें, मजदूरी करें, बाल बनावें, ये सब करें। तो मौलवी लोग नहीं पढ़ा सके। पंडित जी के यहाँ ले गए कि शायद पंडित जी पढ़ा दें, वो तो और दूर से ही सचैल स्नान करने वाले थे। शूद्र की छाया पड़ जाए उस समय तो पंडित जी को कपड़े के सहित स्नान करना पड़ता था, छाया मात्र से। सोचिए कौन ज़्यादा प्रभावशाली है, जिसकी छाया पड़ने मात्र से वो अशुद्ध हो जाते थे वो ज़्यादा प्रभावशाली हैं कि जिसकी छाया पड़ने से वो पवित्र नहीं हो पाते थे वे ज़्यादा प्रभावशाली हैं।
पंडित जी जब पवित्र हैं तो उनकी छाया पड़ने से शूद्र को तो पवित्र हो जाना चाहिए था, लेकिन ऐसा ना हो सका। हाँ, शूद्र की छाया पड़ने से पंडित जी या और कोई अपवित्र हो जाते थे। इसका मतलब है कि शूद्र ज़्यादा प्रभावशाली है और Kabir साहब को वे भी ना पढ़ा सके। कोई राजा महाराजा के यहाँ भी Kabir साहब नहीं हुए हैं, साधारण घर में जन्मे, लेकिन ऐसा Kabir गरजता है, किसी से डरता नहीं है और सबकी गलतियों पर टोकता है। Kabir चौराहे पर खड़े हुए ट्रैफिक पुलिस की तरह हैं, वे सबको देखते हैं और सबकी गलतियों पर टोकते हैं और सबको उत्साहित करते हैं, आगे बढ़ो, आगे बढ़ो, आगे बढ़ने के लिए प्रेरित करते हैं। इतना हम सबके पास संबल है, सदगुरु Kabir का इतना बड़ा हम सबके साथ सहारा है, और फिर भी अगर हम लोग अपनी अपनी वही हीन भावनाओं में, छोटी तुच्छ आदतों में, तुच्छ रहन सहन में, तुच्छ खान पान में और उन्हीं कुसंस्कारों में डूबे रहें, तो हमको फिर कौन आखिर उठा सकता है? कोई स्पेशल किसी इस्पात के बने हुए ढांचे के हमें जगाने वाले अलग से आएंगे, ऐसा तो नहीं है। जगाने वाले इन्हीं महापुरुषों में से तो आएंगे, और आएंगे और वो चले जाएंगे। वो जगाने के लिए नहीं आए हैं, वो अपना काम करने के लिए आए हैं। लेकिन यहाँ दुखित संसार के लोगों को देखा तो उन्होंने सोचा कि नहीं, जैसे मैं सुख की प्यास में आया और सुख का काम कर रहा हूँ, आज वो अनुभव मुझे मिला, तो दुनिया के और लोग भी तो दुखी हैं, उनको भी सुखी बनना चाहिए, उनकी भी यही इच्छा है, तो उन्होंने ये काम किया। अब हम उनकी इस दर्द को, पीड़ा को ना समझ सकें, अपने जीवन में ना उतार सकें, तो भला फिर हमारे जगने का, हमारे कल्याण का उपाय ही क्या है। इसलिए हम सब लोग Kabir जैसे महापुरुष से जुड़ करके उनके विचारों को अपनावें। Kabir किसी एक जाति के नहीं हैं, किसी एक मतपंथ के नहीं। हम लोग अपने को Kabir पंथी कहते हैं। Kabir साहब Kabir पंथी नहीं थे। वो तो Kabir साहब के बाद में काफ़ी दिनों के बाद उनके विचारों को मानने वाले और उस पर चलने वालों का एक समूह हो गया, तो आखिर उस समूह का कोई नाम देना ही था, तो Kabir पंथ नाम दे दिया गया। लेकिन Kabir साहब खुद वे Kabir पंथी नहीं थे।
वे उन विचारों को कहे हैं जिन विचारों से मनुष्य मात्र का, और मनुष्य मात्र का ही नहीं, प्राणी मात्र का हित हो। आखिर Kabir के विचारों को अपनाने से ही तो अन्य प्राणियों की भी तो रक्षा होती है। उन विचारों को छोड़ करके ही तो आज बकरी, मुर्गी, भैंसा, सुअर आदि जानवरों को लोग मारते, काटते और खाते हैं, उनका भी नुकसान करते हैं, उनको दुख देते हैं और साथ-साथ स्वयं को भी दुखी बनाते हैं, स्वयं को भी हिंसक तथा हत्या का भागीदार बनाते हैं। इसलिए Kabir की जरूरत है। Kabir हमारी आत्मा की तरह हैं, वे अंदर में घुस करके हमारे जीवन को बदलने वाले हैं। जैसे आत्मा दिखती नहीं है, लेकिन उसकी एक ही चाहत है कि आप सत्य बोलें, सत्य कर्मों में जिएं, सत्य आचरण में रहें, सत्य भावनाओं का पालन करें और सत्य की संगत करें और सब प्रकार से सत्य के अनुगामी बनें। वही Kabir की चाहत है। और हम लोग Kabir पंथी कहला करके भी Kabir के विचारों को नहीं समझ पाते हैं। सदगुरु Kabir के लिए कुछ लोग कहते हैं, अरे Kabir साहब तो मूर्ति पूजा मानते ही नहीं, भगवान मानते ही नहीं, देवी देवता मानते ही नहीं, तीर्थ मूर्त मानते ही नहीं, क्या Kabir साहब को मानना, उनके विचारों में कोई दम ही नहीं, वो भजन करना कुछ बताते ही नहीं है। जिस दिन Kabir के विचारों को समझ जाएंगे ना, तो Kabir जैसा भजन और Kabir जैसा देव पूजक, Kabir जैसा ईश्वरवादी कोई मिलेगा ही नहीं। विचार कीजिए, Kabir साहब ईश्वर मानते हैं, ऐसा नहीं है Kabir साहब ईश्वर नहीं मानते हैं। अच्छा, तो दुनिया के लोग, आप लोग कौन ईश्वर को मानते हैं? वो ईश्वर कहाँ है जिसको आप मानते हैं? किस रूप में है वो? कितना बड़ा है? कहाँ कूच कहाँ करे मुकामा, दर की बात कहो दरबेसा, बादशाह है कौने भेसा। कहाँ कूच कहाँ करे मुकामा, मैं तो ही पूछो मुसलमाना। लाल जर्द की नाना बाना, कौन सुरति को करो सलामा। काजी काज करो तुम कैसा, घर घर जबह करावो भैसा। बकरी मुर्गी किन फुरमाया, किसके कहे तुम छुरी चलाया। दर्द न जानहु पीर कहावहु, बैता पढ़ी पढ़ी जग भर मावहु। कहें Kabir एक सैयद बोहावे, आप सरीखा जग कबुलावे। दिन को रहत हैं रोजा, रात हनत हैं गाय। यह खून वह बंदगी, क्यों कर खुशी खुदाए।
साहब हिंदू और मुसलमानों दोनों से प्रश्न करते हैं कि तुम किस ईश्वर को, किस भगवान और किस अल्लाह को प्रणाम करते हो, किसकी पूजा करते हो, वो कहाँ रहता है, कहाँ कूच कहाँ करे मुकामा, वो कहाँ से स्थान, कहाँ से चलता है और कहाँ प्रस्थान करता है, कहाँ पहुँचता है, और वो किस रूप रंग में है, उसका वेशभूषा क्या है, कौन सा उसका आकार प्रकार है, क्या पहनता ओढ़ता है, वो लाल पहनता है कि काला पहनता है, सफ़ेद पहनता है कि उजला पहनता है, और वो उसका बाहरी रूप रंग क्या है, कुछ तो बताओ कि अनेक भेष वाला है। सुबह कुछ भेष बना लेता है, शाम को कुछ भेष बना लेता है, रात में कुछ भेष बना लेता है, कुछ तो बताओ, कुछ उसके आता पता लक्षण। ऐसा कहीं कोई भगवान नहीं है जो अनेक रंग रूप वाला हो, जिसको आप मानते हैं और ये कहें कि हम इस भगवान को मानते हैं। केवल एक कल्पना में भी तो पुकार रहे हैं, चाहे हिंदू हो चाहे मुसलमान, चाहे मस्जिद में जा रहे हो चाहे मंदिर में जा रहे हों, एक कल्पना को ही मान करके गढ़ करके आप कहते हैं कि ये ईश्वर है, ये भगवान है, इसको हम मानते हैं। और Kabir साहब का भगवान कौन है? ये प्रत्यक्ष प्राणी, वो मानवता की वकालत करने वाले हैं, मानवता के दुख को मिटाने वाले हैं और प्राणियों के दुख दर्द को मिटाने वाले हैं। वे कहते हैं तेरा साईं तुझ में जाग सके तो जाग। वे प्राणियों के अंदर भगवान देखते हैं और वे प्राणियों के दुख दर्द को मिटाने के लिए प्रयास करते हैं, लोगों को उपदेश करते हैं। किसी जीव को मत सताओ, जीवों को मारना, उनकी हिंसा करना महापाप है। और किसी को मार देना, किसी को काट देना, ये तो पाप है ही है। किसी मनुष्य को यह कह देना कि तुम नीच हो, तुम तुच्छ हो, तुमको भगवान ने नीच बनाया है, ये पापों में भी महापाप है। मनुष्य केवल मनुष्य है। जो मनुष्य संयम, सदाचार, नैतिकता से दूर है, जो दुराचार, दोष, दुर्गुणों में डूबा हुआ है, निश्चित है वह तुच्छ है, वही नीच है। बल्कि जो संयम के पथ पर चलता है, सदाचार को अपनाता है, वही सच्चा इंसान है। वही दोष दुर्गुणों से ऊपर उठ करके मानवता का उपदेश करने वाला है। इसलिए बाहर हम कहीं भगवान को ना खोजें, हमारे अंदर जो बैठा हुआ परमात्मा है, आत्मा ही परमात्मा है। दिल में खोज दिलही माँ खोजो इह करीमा रामा। दिल में खोजो, दिल में ही देखो, यही करीम और राम है। सदगुरु Kabir कहते हैं, कस्तूरी कुंडल बसे मृग ढूंढे बन माही, तैसे घट घट राम है दुनिया जानत नाही। कितना मार्मिक, कितना सरल शब्दों में, कितना सरल भावों में बताया है। और इन संतों की बातों को समझ करके ही हम अपनी ज़िंदगी के महत्व को और अपने जीवन को हम समझ सकते हैं। सदगुरु Kabir साहब हमें स्वावलंबी बनाते हैं, परावलंबी नहीं बनाते हैं। हमें अपने कदमों पर खड़े होकर के चलना सिखाते हैं। वे कहीं किसी मिट्टी पत्थर के देवी देवता का गुलाम नहीं बनाते हैं, बल्कि वे बताते हैं कि हम मनुष्य बने और स्वयं संयम सदाचार को अपना करके अपने ही इस जीवन में हम आत्मशांति और आत्मकल्याण को प्राप्त कर सकते हैं। आज जो हमें इतना सुंदर सुनहला अवसर मिला हुआ है, ये जगने के लिए मिला हुआ है, भटकने के लिए नहीं। सदगुरु Kabir कहते हैं, करु बहिया बल आपनी छाड़ बिरानी आस, जाके आंगन नदिया बहे सोकस मरे पियास। इतना बढ़िया ये सुनहला अवसर जो हमें मिला हुआ है, ये फिर से अवसर मिले या ना मिले कह नहीं सकते हैं। इसलिए आज हमें इस अवसर का पूरा उपयोग करना चाहिए। संत गुरुजन मिले हुए हैं, सदगुरु Kabir का निर्भ्रांत अंधविश्वास रहित ये जो ज्ञान मिला हुआ है, इसको हम अपनावें। सुंदर स्वस्थ शरीर मिला हुआ है, ऐसा सुंदर सुयोग पा करके अगर हम आत्मकल्याण का काम ना करें, अपने जीवन को हम ना बदलें, अपने आप को ना सुधारें, तो भला हम कब सुधर सकेंगे और कब अपने जीवन का उद्धार कर सकेंगे। इसलिए जगें।
साहेब के वचनों को अगर हम मनन करते हैं, उनकी जो मौलिक रचना एक ग्रंथ है बीजक, बीजक को आप सबको पढ़ना चाहिए, मनन चिंतन करना चाहिए और उसको समझने के लिए सदगुरु अभिलाष साहेब जी द्वारा लिखी हुई बीजक व्याख्या नाम से दो खंडों में एक पुस्तक है, टीका व्याख्या। वो बड़े सरल भावों में सरल ढंग से लिखा गया है। गांव की सामान्य स्त्रियां भी जो थोड़ा हिंदी जानती हैं वे भी उसको अच्छे से समझ सकती हैं। और फिर आपको पता चलेगा कि Kabir साहेब क्या हैं और वे क्या समाज को देते हैं और वे क्या चाहते हैं हमसे। सदगुरु की यही पुकार होती है। सदगुरु यही चाहते हैं कि समाज यहाँ जगे और आत्मकल्याण की दिशा में आगे बढ़े। आत्मकल्याण के अलावा मनुष्य और कर क्या सकता है, और उसका कोई उद्देश्य ही नहीं है। हम अपने उद्देश्य को भूल गए हैं। मनुष्य का उद्देश्य है कि वह मनुष्य के रूप में अगर जन्म लिया है तो मनुष्यता के धरातल पर ठहर करके और अपने मन इंद्रियों को स्ववश करके अपनी आत्मा का बोध प्राप्त करके आत्मस्थित हो जाए। यही है मनुष्य का उद्देश्य। आप कहेंगे साहब ये तो हमने किसी से सुना नहीं, ये उद्देश्य कैसा है? चलो कोई बात नहीं, आपने नहीं सुना है तो ये तो सुने होंगे और आप खुद अनुभव करते होंगे कि मैं पूरी तरह से सुखी होना चाहता हूँ। सुखी तो होना चाहते ही हैं। क्या कोई ऐसा एक इंसान है जो कहे कि नहीं मैं सुखी होना नहीं चाहता, मैं दुखी रहना चाहता हूँ, मैं रोगी रहना चाहता हूँ और मैं गरीब रहना चाहता हूँ, मैं अपमान की ज़िंदगी जीना चाहता हूँ? कोई एक व्यक्ति ऐसा बता दो। तो यही तो है लक्ष्य को पाना। आप जैसे हैं, आपका जो स्वरूप है, आपकी जो अंतर आत्मा है, उसकी अंदर से यही पुकार है। वो धन चाहती है ऐसी बात नहीं है। आपकी आत्मा धन से सुखी हो जाए, घर पा करके सुखी हो जाए, बच्चे पा करके सुखी हो जाए, और आपकी अंतरात्मा बहुत मान सम्मान पद अधिकार पा करके सुखी हो जाएगी, ऐसी बात नहीं है। आपकी अंतरात्मा बाहर से मुड़ करके केवल सारी इच्छाओं को, आसक्ति और वासनाओं को समाप्त करके आत्मसंतुष्ट, अपने आप में उसको सुख मिलता है।
आप खुद याद करिए, जब आप कुछ नहीं याद करते हैं, बिस्तर पर पड़ जाते हैं, पूर्ण निर्भय निश्चिंत हो जाते हैं, तब कहते हैं बड़ा आनंद मिला। और एहसास कीजिए, जब आप सोते हैं, जब गहरी नींद लग गई आपको, जब गहरी नींद नहीं लगती है, हल्की नींद है और बीच-बीच में तंद्रा देखते हैं, स्वप्न देखते हैं, और जब जगे तो कहते हैं आज बहुत बेकार लग रहा है, बढ़िया नींद नहीं आई, अच्छा नहीं लग रहा है, मन थोड़ा सा चिंतित भयभीत भयभीत लग रहा है। ऐसा ही लगता है ना जब अच्छी नींद नहीं लगती है तो। और जिस दिन गहरी नींद लग गई, आप शाम को रात्रि में बिस्तर पर पड़े और सोते रहे, सुबह उठे और तब कहते आज बहुत अच्छा लगा, ऐसी नींद सोया कि कुछ नहीं जाना। तब कुछ नहीं जाना, कुछ नहीं जब जाने तभी तो आनंद आया ना। जब तक जानते थे आप तब तक दुख मिलता था, अशांति का एहसास हो रहा था। जब आप कुछ नहीं जाने तब आपको आनंद आया। ये कुछ ना जानना ही तो सबसे बड़ा आनंद है। और वो तब होता है जब आप सत्संग में आकर के जरा सा कुछ अंतर्मुख होंगे, साधना करेंगे, भक्ति ज्ञान बोध अनासक्ति निर्मोहता में ठहरेंगे, तब इस बात का पता चलेगा। ये बहुत ऊंची चीज़ है। लेकिन थोड़े में आप यही समझें कि जब आपका मन भटकता रहता है तब आप दुखी रहते हैं, जब आपका मन शांत हो जाता है तब आप सुखी रहते हैं। और मन का शांत होना यही है जीवन का उद्देश्य। और सदगुरु Kabir यही बताते हैं, सबको शांति की कमाई करना चाहिए। सबके अंदर जो बैठा हुआ आत्मा है वो शांत स्वरूप है ही है, उसको शांति बाहर से पाना नहीं है। बाहर से जो मिलती है वो छूट जाती है। जैसे पानी का स्वभाव अपने आप ऑलरेडी वो ठंडा ही होता है, पानी कभी भी गर्म नहीं होता है। आप कह सकते हैं साहब हम रोज गर्म करते हैं पानी, रोज गर्म हम कर देते हैं, हो जाता है। आप चाहे जितना पानी गर्म किए हों और चाहे पाँच साल से आप उसको खौलाते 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 ही रहे हों, उस खौलते हुए पानी को पाँच वर्षों से खौल रहा हो, लेकिन आप धर दीजिए, एक घंटा दो घंटा बीतेगा और फिर ठंडा हो जाएगा कि नहीं ठंडा हो जाएगा, कि गर्म ही रहेगा वो?
चाहे जितने वर्षों से गर्म रहा हो पानी, लेकिन जैसे ही आप उसको आग से अलग करके रखेंगे वो जल्दी ही फिर ठंडा हो जाएगा, क्योंकि पानी का स्वभाव ही है ठंडा रहना, शीतल रहना। वो जो गर्म लग रहा था ना, बाहर से आग उसमें प्रवेश हो गई थी, आरोपित हो गई थी। ऐसे ही आपका जो स्वभाव है, आपकी जो अंतरात्मा है, वो ऑलरेडी सुख स्वरूप ही है, आनंद स्वरूप ही है, शीतल शांत स्वरूप ही है। फिर आप दुख का अनुभव क्यों करते हैं, चिंता का अनुभव क्यों करते हैं, अशांति का अनुभव क्यों करते हैं? कारण यही है कि बाहर से आपने इच्छाएं, कामनाएं, वासनाएं, दोष, दुर्गुण, दुर्व्यसन, गंदी आदतें, कटुता, विवाद, कलह, ये तमाम अवगुण अपने अंदर में प्रवेश कर लिए हैं। और ये अवगुणों के कारण आपको लगता है कि अरे मैं तो दुखी ही हूँ। आदमी के मन में जब क्रोध आता है तो वो ल-, यही सोचता है कि मैं क्रोधमय हूँ, क्रोध स्वरूप हूँ, लेकिन ऐसी बात नहीं है, वो क्रोध बाहर से आया हुआ है। लोभ आता है तो ऐसा लगता है कि ये धन मिल जाए, ऐसी चीज़ मिल जाए, ऐसी वस्तु मिल जाए, तब ही मुझे आनंदित होऊंगा। तो चीज़ को पाने में ही अपना सुख मानता है कि मैं इसी से सुखी रहूँगा। काम वासना जगती है तो अपने को काम में देखता है, लेकिन ऐसी बात नहीं है। ये सब बाहर से मिला हुआ है, चाहे क्रोध हो, चाहे लोभ हो, चाहे मोह हो, चाहे वासना आसक्ति हो, ये सब बाहर से मिला हुआ है। ये हमारे अंदर का जो दोष है, दुर्गुण है, ये केवल बाहर से मिला हुआ है। इसको त्याग करके हमें इन आदतों को, इन बुराइयों को, इन दोष दुर्गुणों को आप मिटाएंगे, तब आप सुखी रहेंगे, प्रसन्न रहेंगे। और ये जो आदतें हैं ना, यही हमारे लिए दुख का कारण है। और दुखों को आप मिटाना अगर चाहते हैं तो जो बाहर से अनेक इच्छाएं हमारे जीवन में आ गई हैं, दोष दुर्गुण आ गए हैं, वासनाएं आ गई हैं, ये दुख रूप लगते हैं। शांति अंदर से अपने आप है और वो शांति का एहसास तब होगा जब आप सत्संग में आएंगे, संतों के पास बैठेंगे, उन बुराइयों का त्याग करेंगे, गंदी आदतों से ऊपर उठेंगे, अनेक प्रकार की जो वासनाएं हैं, विकार हैं और मल विक्षेप आवरण हैं, इनका त्याग करते जाएंगे, उतना ही अंदर से आप शीतल, शांत, प्रसन्न, सोवस होते जाएंगे। तो मैं कह रहा था कि आपका स्वरूप, आपका उद्देश्य अपने आप ऑलरेडी वो आपके अंदर ही निहित है।
आप तभी सुखी हो पाएंगे जब सारे दोषों का त्याग करेंगे, सारी गंदी आदतों का त्याग करेंगे, जब समस्त अवगुणों से ऊपर उठ करके हम आत्म उन्मुख होंगे और दोष दुर्गुणों को त्याग करके हम शांति का पूरा अनुभव करेंगे। तो ये संतों की संगत में लग करके, अच्छे लोगों के पास बैठ करके, बुराइयों से ऊपर उठ करके जब हम आत्मा का बोध प्राप्त करेंगे तब हम अस्थायी रूप से सुखी होकर के शांति का अनुभव कर सकेंगे। आप लोगों के बीच मैंने कुछ देर सदगुरु Kabir साहेब के उन विचारों को ध्यान में रखते हुए कुछ चर्चाएं किया। आज जो हम सब लोग यहाँ पर इकट्ठे हुए हैं सदगुरु Kabir साहेब की स्मृति में उनकी जयंती मनाने के उद्देश्य से हमारे बीच संत गुरुजन विराजमान हैं। अपनी बातें यहीं पर मैं अब समाप्त करता हूँ। हमारे बीच उपस्थित हैं Kabir पारख संस्थान prayagraj से पधारे हुए श्रद्धेय संत श्री वीरेंद्र साहेब जी। आप सब लोग उनके गंभीर विचारों से लाभान्वित हों। बस बोलिए सदगुरुदेव की जय।
आदरणीय श्री साहेब जी, अर्चनीय वंदनीय संत समाज, इस सभा में विराजमान सम्माननीय सत्संग प्रेमी सज्जनों, माताओं, बहनों एवं प्यारे बच्चों, जीवन में सत्संग बड़ी चीज़ है, क्योंकि सत्संग के अभाव में हर आदमी नासमझ बना हुआ है और नासमझी पूर्वक अपना जीवन जीकर दुख का अनुभव कर रहा है। सदगुरु Kabir साहब जैसे संत, भगवान बुद्ध जैसे संत, भगवान महावीर जैसे संत, स्वामी विवेकानंद जैसे संत, स्वामी शंकराचार्य जैसे संत, न जाने कितने संत हुए हैं जिन्होंने हमारे जीवन के उद्धार के लिए अपनी ओर से प्रसाद रूप में ज्ञान की बातें छोड़ कर गए हैं। सदगुरु Kabir साहब जी संतों में बड़े निराले संत रहे हैं, क्योंकि ये किसी मत, मजहब, संप्रदाय के पक्षधर नहीं थे।
ये, ये थे इंसान के पक्षधर, प्राणियों के पक्षधर। और इनकी जितनी भी बातें आप पढ़ेंगे, सुनेंगे, समझेंगे तो पाएंगे ये प्राणियों के सुख के हित में बात करते हैं। सदगुरु Kabir साहब को देखेंगे, समझेंगे तो वे मनुष्यों के लिए तो बात करते ही हैं, लेकिन साथ ही साथ देखेंगे उनकी दृष्टि इतनी तेज है, इतनी सूक्ष्म है कि मनुष्यों से हटकर वे प्राणियों के अंदर भी घुस जाते हैं और समझते हैं जिन प्राणियों को लोग बलि के रूप में काट देते हैं और मुसलमान क्या करते हैं, वे भी काट देते हैं। ऐसे प्राणियों के अंदर भी सदगुरु Kabir साहब जी घुस जाते हैं और कहते हैं कि नहीं नहीं, उन जो प्राणियों के देह हैं उसमें भी वही तत्व विद्यमान है। कौन सा तत्व है? जो मनुष्यों के अंदर विद्यमान है। देखिए, दृष्टि का ही अंतर होता है। गुरु हमें क्या देते हैं? दृष्टि देते हैं, एक समझ देते हैं। आदमी के जीवन में समझ यदि सही हो गई तो उसमें सब कुछ सही हो गया। कहा जाता है भगवान बुद्ध के ज़माने में अंगुलीमाल थे। वो ऐसा खूंखार डाकू था कि उनका नाम लेते ही लोग थर-थर कांपते थे। माने इतना खतरनाक था आदमी। जिस समय भगवान बुद्ध वर-, जहाँ प्रवचन कर रहे थे, बैठे उस जमाने में, भगवान बुद्ध ने कहा कि हमको कल यहाँ से अमुक जगह प्रस्थान करना है। तो लोगों ने कहा कि ठीक है आप जाइएगा, लेकिन इस रास्ते से मत जाइएगा। कहा क्यों? इस रास्ते में वो खूंखार डाकू है अंगुलीमाल, वो आपको मिल जाएगा, बहुत ही खतरनाक आदमी है वो।
तो भगवान बुद्ध ने कहा तब तो इसी रास्ते से हमको जाना चाहिए, इतना खतरनाक है और इस रास्ते में रहता है तो मुझे तो इसी रास्ते से जाना चाहिए। लोगों ने कहा कि नहीं नहीं भगवान, उस रास्ते से मत जाइए, आप इधर से चले जाइए। बुद्ध तो बुद्ध थे भाई, उन्होंने कहा कि नहीं इधर से ही हमको जाना है। अब रास्ते में जा रहे हैं और कहा जाता है रास्ते में अंगुलीमाल डाकू मिल गया। भगवान बुद्ध चल रहे हैं और अंगुलीमाल कह रहे हैं कि ऐ जाने वाले रुक जाओ। भगवान बुद्ध चले जा रहे हैं। उन्होंने फिर यही बात कहा कि ऐ जाने वाले रुक जाओ। तो भगवान बुद्ध ने चलते चलते कहा मैं तो रुक गया, तुम कब रुकोगे? तो अंगुलीमाल को लगा कि ये आदमी कैसा है भाई, चला जा रहा है, मैं रुका हूं और ये कहता है कि मैं तो रुक गया हूं, तुम कब रुकोगे? देखिए यही वो शब्द था। अंगुलीमाल सोचा कि आज तक मुझे ऐसा कोई आदमी नहीं मिला था भाई कि ऐसा कह सके। तो देखिए उन भगवान बुद्ध के एक ही शब्द से कि मैं तो रुक गया हूं, तुम कब रुकोगे? अंगुलीमाल रुक गया। रुकने के बाद भगवान बुद्ध के पीछे पीछे वो चलने लगा भिक्षु बनकर। लोगों में हल्ला हो गया कि वो अंगुलीमाल डाकू भगवान बुद्ध की बातों में आकर क्या है, वो भिक्षु बन गया है। लोग कहने लगे कैसे बन जाएगा, अरे क्या है, बन, बन गया है वो। ये बताइए अंगुलीमाल में क्या बदला? शरीर वही है, हाथ वही है, नाक, आँख, कान, सारे अंग वही है, क्या बदला उसमें बताइए, क्या बदला? समझ बदली, समझ, दृष्टि बदली। वही हत्यारा क्या हो गया, अब भिक्षु बन गया। वो भिक्षाटन में जाता है भीख मांगने के लिए, भोजन के लिए। लोग उसको भीख नहीं देते हैं, भिक्षा नहीं देते हैं, बल्कि उल्टा सीधा गाली देते हैं।
जब वहां से उनको भिक्षा नहीं मिलती है, नहीं मिलती है तो आते हैं तो कैसे क्या हुआ, क्या एक लोग प्रतिक्रिया में है, बोले मुझे सुना रहे हैं कि तुमने हमारे अमुक को मारा, तुमने हमारे अमुक को मारा, तुम्हारे, तुमने हमारे धन छीन लिया, बेटे को छीन लिया, हमको अनाथ बना दिया, तुमको भिक्षा नहीं मिलेगी। लेकिन फिर भी वो अंगुलीमाल जो जरा सी बात में क्या है फरसा उठा देता था, आज कुछ कहने के लिए तैयार नहीं है। क्या बदल गया उसमें? एक समझ बदल गई, उसमें एक दृष्टि बदल गई, और उसी दृष्टि ने आज उसको गौ के समान कहना चाहिए, बिल्कुल बिना खरी खरी बातें सुन रहा है लोगों से, लेकिन कुछ नहीं कह रहा है वो। तो गुरु से क्या मिलता है हमको? एक नई दृष्टि मिलती है। अब यही दृष्टि हमको क्या है, खूंखार से क्या है, विनम्र बना देता है, साधु बना देता है। सदगुरु Kabir ने कहा है, गुरु मिला तब जानिए मिटा मोह तन ताप। गुरु मिला तब जानिए मिटा मिटे मोह तन ताप, हरस शोक व्यापे नहीं तब गुरु आपे आप। गुरु का मतलब होता है जो हमें विवेक दृष्टि देता है, एक नई समझ देता है, उसको हम कहते हैं गुरु। अब ऐसी समझ देता है, ऐसी दृष्टि देता है कि हमारे मन में जो भी अंधविश्वास, पाखंड, भ्रम है, ये सारी चीज़ें वो क्या है, वो ख़त्म हो जाती है। जैसे कि एक उदाहरण लेते हैं, किसी गुरु के पास भक्त सज्जन आते हैं। भक्त सज्जन क्या है, अपना श्रद्धा भाव लेकर गुरु के पास आते हैं, फल ले आए, क्षेत्र में दाल चावल हो रहा है, कुछ भी गुरु जी के उपयोग के लिए सारी चीज़ें ले आए। भक्त होता है, श्रद्धालु होता है, वो अपनी श्रद्धा भाव वो प्रकट करता है गुरु के पास जाकर, कुछ खाने पीने की चीज़ें हैं, गुरु जी के उपयोगी उपयोग की चीज़ें हैं, ले जाकर। ये क्या है, भक्तियों की ओर से गुरु को श्रद्धा समर्पित हो रहा है। लेकिन गुरु का काम क्या है? गुरु का काम है उनको विवेक की दृष्टि देना।
श्रद्धा उनके पास है ही है ऑटोमेटिक, विवेक दृष्टि नहीं है तो कौन देगा विवेक दृष्टि? गुरु देगा। अब इसीलिए हम गुरु करते हैं, अन्यथा गुरु करने की क्या जरूरत है? गुरु का मूल्य है, गुरु का महत्व इसी में है कि वो शिष्य को क्या देता है? विवेक ज्ञान देता है, एक नई समझ देता है, जिस समझ के आधार पर अपने जीवन को आगे की ओर बढ़ाता है। इसीलिए उस गुरु का महत्व है। तो भक्तों से गुरु को क्या है, श्रद्धा भाव पूर्वक कोई भी उपयोगी वस्तुएं मिलती हैं और गुरु क्या देता है, उसके बदले में भक्तों को एक नई दृष्टि देता है, एक नई समझ देता है। वो नई समझ क्या है? देखिए, सदगुरु Kabir ने कहा है, जात न पूछे साधु की, पूछ लीजिए ज्ञान, मोल करो तलवार का, पड़ी रहन दो म्यान। देखिए विवेक दृष्टि क्या होती है। सदगुरु कहते हैं, जात न पूछे साधु की, पूछ लीजिए ज्ञान। भाई जो साधु है, किसी भी कुल परंपरा में पैदा हुआ हो, वो सबको तो छोड़ छाड़ के कहाँ चला गया? वो गुरु की शरण में चला गया। अब भी लोग पूछते हैं कि आप किस दूध के हो, किस जाति के हो, तो कितना गलत है भाई। पूरी जो जाति है, वर्ण व्यवस्था है, उसको छोड़कर लांग करके कहाँ चला गया? गुरु की शरण में चला गया है। लेकिन फिर भी ये रोग ऐसा है कि लोग पूछते हैं कि आप किस जाति के हो। भाई वो साधु हो गया, तुम ज्ञान की बातें पूछो ना भाई उनसे, वो ज्ञान की बात बताएगा। अपने जीवन में क्या-क्या आपको त्रुटियां हैं, क्या-क्या आपकी समस्या है, वो समस्या उनके पास रखिए, वो बताएंगे। मन में जो भ्रम है उसको बताइए, उसका समाधान करेंगे। इस प्रकार वो क्या देते हैं हमको, एक विवेक दृष्टि देते हैं, एक समझ देते हैं। सदगुरु कहते हैं मोल करो तलवार का, पड़ी रहन दो म्यान। भाई उनके पास पूछे आप, वो जाति पाति जो खोल है उसको हटाओ, उससे ज्ञान पूछिए और अपने जीवन को कल्याण की दिशा में ले जाइए। एक दूसरी साखी सदगुरु Kabir साहब जी कहते हैं, देखिए ये इसमें आपको हमको विवेक दृष्टि मिलती है। इसमें सदगुरु Kabir ने कहा है कि बड़े गए बड़ा पने, रोम रोम हंकार, सदगुरु के परिचय बिना चारों वर्ण चमार। देखिए, सदगुरु Kabir साहब जी की ऐसी ऐसी साखियां हैं, यदि थोड़ी हम मेहनत करके पढ़ते हैं, समझते हैं, तो हमारे दिल दिमाग से सारे भ्रम फट जाते हैं। कैसे? जैसे दूध है, थोड़ी सी खटास आप डाल दीजिए, देखिए दूध फट जाता है। तो सदगुरु Kabir साहब जी कहते हैं, बड़े गए बड़ा पने, जो अपने को बड़ा बड़ा मानते हैं ना, ऊंची जाति का जन्मजात जो अपने को उच्च मानते हैं या फिर किसी भी चीज़ में ऊंचा मानते हैं, उनके लिए सदगुरु कहते हैं कि बड़े गए बड़ा पने रोम रोम अहंकार। उनके तो रोम रोम में अहंकार है कि हम धनी हैं, हम उच्च जाति के, हम ज़्यादा पढ़े लिखे हैं, ज़्यादा ऐश्वर्यशाली हैं, आदि आदि। सदगुरु कहते हैं, सदगुरु के परिचय बिना चारों वर्ण चमार। अब किसी आदमी को कह दिए कि भाई तुम चमार चमार हो, तो कितने अपमान की बात है। लेकिन सदगुरु Kabir साहब जी कहते हैं, देखिए वो नहीं कहते हैं कि एक विशेष जाति चमार है, कहते चारों वर्ण चमार। ऐसा क्यों कहते हैं? ऐसा इसलिए कहते हैं, लोग कहते हैं कि कैसे वो शूद्र है, जाति का चमार है। हर वर्ण में, चाहे ब्राह्मण हो, चाहे क्षत्रिय हो, चाहे वैश्य हो, चाहे शूद्र हो, हर में चमार पाओगे और हर में ब्राह्मण पाओगे, हर में वैश्य पाओगे, हर में क्षत्रिय पाओगे। जो चाम बुद्धि रखता है ना, जिसकी बुद्धि चाम तक सीमित है, देह तक, वो है चमार। ठीक है। जिसकी बुद्धि चाम में लटकी हुई है, चाम में फंसी हुई है, जिस चाम में आसक्त है, वो है चमार। और जिसकी बुद्धि इससे पार हो गई है, आत्मा में चली गई है, वो है ब्राह्मण। जिसकी पहुंच ब्रह्म तक है वो है ब्राह्मण, और जिसकी पहुंच केवल चाम तक है वो है चमार। अब समझ लीजिए कि किसकी पहुंच कहां तक है। इसलिए न कोई इस दुनिया में उच्च जाति का है जो अपने आप को कह सके कि मैं उच्च कुल का हूं, मैं ब्राह्मण हूं। सब में हर आदमी जो है, हर व्यवस्था में वही आदमी कई बार ब्राह्मण बनता है, कई बार क्षत्रिय बनता है एक दिन में, कई बार वैश्य बनता है, कई कई बार एक दिन में शूद्र बनता है। पूरी दुनिया में कहीं भी चले जाइए, आदमी शूद्र काम, काम पहले करता है। सुबह उठ के क्या करता है? शूद्र का ही तो काम करता है ना भाई। इस प्रकार दिन में कई बार शूद्र बनता है अपने कर्मों के माध्यम से, कई बार वैश्य बनता है, कई बार क्षत्रिय बनता है, कई बार ब्राह्मण बनता है। फिर कैसे कह देंगे वो केवल चमार जाति का है? कैसे कह देंगे वो तो ब्राह्मण है? वो हर व्यवस्था में, हर वर्ण में वो आदमी घूमता है। मेरा कहने का मतलब आप विवेक करिए। ये गुरु हमें विवेक दृष्टि दे रहे हैं। वो दृष्टि क्या है? जिसकी बुद्धि चांप तक लटकी हुई है, जो देह में आ सकता है, जो देह में फंसी हुई बुद्धि है, वो आदमी क्या है? चमार है। और जिसकी पहुंच ब्रह्म तक है, चांप से और ऊपर उठ गया है, जिसकी बुद्धि ब्रह्म तक है, वो आदमी ब्राह्मण है। ये हमको क्या देते हैं? गुरु देते हैं विवेक दृष्टि। इसीलिए कहते हैं कि गुरु मिला तब जानिए, मिटे मोह तन ताप, हरस शोक व्यापे नहीं, तब गुरु आपे आप। अब हमको और आपको चाहिए कि ऐसे गुरु की खोज करनी है जो हमें ब्रह्म तक पहुंचाए। अब वो गुरु कहाँ है? वो खोजना पड़ेगा। लोगों कहते हैं कि भाई भूत प्रेत है, देवी देवता, ईश्वर परमात्मा, खुदा गाड, ऐसा कुछ नहीं है। मनुष्य से बढ़कर दुनिया में कोई भी ईश्वर नहीं है। मनुष्य से बढ़कर दुनिया में कोई ईश्वर नहीं है। है तो केवल कल्पना। एक चीज है, देखिए, जल आप जानते हैं ना, जल कैसे लिखाता है? ज और ल, ये हो गया जल। जल क्या चीज है? पानी है ना, पानी कह लीजिए, जल कह लीजिए। तो जल या पानी लिखिए तो पानी क्या चीज है? पानी वह चीज है, वह पदार्थ है जिसको पीने से प्यास बुझती है। तो देखिए, पानी का शब्द भी मिल गया और उसका पदार्थ मिल गया। पानी ये पद हो गया, उसका पदार्थ क्या हो गया? वह पदार्थ जिसको पीने से प्यास बुझती है। दूसरा देखिए, आग, आ ग, आग क्या चीज है? आग वह चीज है जिसको लेकर हम भोजन बनाते हैं, जिसको लेकर हम प्रकाश चलाते हैं। तो आग एक क्या हो गया? पद हो गया, शब्द हो गया। उसका पदार्थ क्या हो गया? वो पदार्थ जिसको लेकर हम चूल्हे में आग जलाते हैं। हवा क्या चीज है? हवा एक शब्द है, उसका पदार्थ क्या है? हम श्वास लेते हैं, हवा। इसी प्रकार से इसमें पद भी है और पदार्थ भी है। ईश्वर लिख दीजिए आप, ईश्वर आपने लिख दिया, पद तो हो गया, लेकिन इसका पदार्थ क्या है? खुदा लिख दीजिए आप, पद हो गया, उसका पदार्थ क्या है? परमात्मा लिख दीजिए आप, ये पद हो गया, उसका पदार्थ क्या है? पदार्थ कुछ भी नहीं है। यही बात हमको विवेक करने की दृष्टि है, जिसका पद भी हो और पदार्थ भी हो वो सही है। ईश्वर, हम ईश्वर लिख देते हैं। ईश्वर क्या है? व्यक्ति की अपनी आत्मा। तो ईश्वर मिल गया, पद मिल गया, उसका पदार्थ मिल गया। वो पदार्थ क्या है? व्यक्ति की अपनी आत्मा। तो जब ऐसे विवेक दृष्टि हमको किसी गुरु से मिलती है, तब हमारे मन का जो भ्रम है, हमारे मन में जो त्रुटियां हैं, हमारे मन में जो दोष हैं, जिनको लेकर हम जीते हैं, वो दोष खत्म होते हैं। इसलिए ऐसे गुरु की आवश्यकता है। गुरु का मतलब ये नहीं होता है कि भाई कंठी बंधवा ले, कान फुंकवा ले, ऐसे गुरु की आवश्यकता नहीं है। हमें विवेक ज्ञान भी दे, विवेक के पथ पर चलाए, हम जो गलतियां कर रहे हैं उनमें भी सुधार करे, हमको देखे, हमको समझे और सही रास्ता हमें दिखाए। ऐसे गुरु की आवश्यकता है। सदगुरु Kabir साहब जी ऐसे ही गुरु हैं, वो कच्चे गुरु नहीं हैं कि उनको चार पैसे की आमदनी हो जाए, बाकी बेटा तुम भी कुछ भी करते रहो, कोई दिक्कत नहीं। ऐसा नहीं है। वो वो विवेकी हैं। वो वो समझते हैं व्यक्ति के जीवन में उसे क्या चाहिए। लोग ईश्वर, परमात्मा, खुदा, गाड के नाम से लोगों को भेड़ बकरी की तरह ले गए हैं, मिलता क्या है? इसलिए बातों को समझिए, समझ करके आप इसको अध्ययन करिए। एक चीज और मैं बता देता हूं, एक गुरु के पास दो शिष्य थे, तो एक शिष्य था कमजोर था, अब एक शिष्य तेज था, पढ़ने लिखने में, काम धाम में, हर चीज़ में तेज था। तो जो कमज़ोर था शिष्य गुरु से कहने लगे, गुरुजी बोले कि आप उनको ऐसी शिक्षा देते हैं कि वो तो इतना तेज हो गया, मेरे से पीछे आया है, हैं? और मुझे आप शिक्षा नहीं देते, मैं जहाँ का तहाँ हूँ, और जहाँ वो जहाँ जाता है उसकी बड़ाई होती है, उसका सम्मान होता है, ये तो ठीक नहीं है। तो गुरु ने कहा तुम ठीक कहते हो। थोड़ी देर मौन होने के बाद गुरु ने कहा मैं एक कहानी सुनाता हूँ तुम्हें। बोले क्या सुनोगे? जी जरूर सुनूंगा। तो गुरु ने कहानी सुनाई, कहा कि देखो एक व्यक्ति जा रहा था और जाते जाते बड़ी प्यास लगी उसे, और प्यास लगी तो देखा आगे चल के एक कुआं मिला उसे, बाल्टी भी मिली, लेकिन बाल्टी में रस्सी नहीं है। अब पानी कैसे निकाले वो? वो चला गया। दूसरा राहगीर जा रहा था, उसे भी बड़ी प्यास लगी थी, वो भी कुएं के तलाश में उसी कुएं के पास पहुंच गया। देखा कुआं तो है, बाल्टी भी है, लेकिन रस्सी नहीं है। लेकिन प्यास इतनी तेज ल-, तेज लगी है कि वो क्या करे, अब वो चार कदम चल भी नहीं पाता वो। तो वहीं पर देखा, तलाश किया तो घास थी, लंबी लंबी घास, घास उसने उखाड़ ली। अब उसी घास को क्या है, बट के, ऐसे बढ़ते हैं ना लोग गांव में, उसी रस्सी घास को बट कर रस्सी बना ली उसने। अब बाल्टी में बांध करके कुएं में डालकर पानी खींच कर वो तो पी के वो चला गया। गुरुजी ने कहा कहानी सुनी ठीक से? कहा कि सुन लिया। ये बताओ किसको ज़्यादा प्यास लगी थी, पहले वाले को या दूसरे को? तो शिष्य ने कहा दूसरे वाले को। कैसे जान गए कि तुम उसको ज़्यादा प्यास लगी थी? इसलिए जान गया कि उसके पास, पहले वाले के पास भी, अ, कुआं और बाल्टी थी, लेकिन वो रस्सी खोजना वो पसंद नहीं किया वो। लेकिन इसने समझा कि भाई ऐसे ऐसे ही मर जाऊंगा, उसने रस्सी खोजी और रस्सी खोज कर उसने रस्सी बटी और पानी निकाल के पिया। इससे मुझे लगता है कि इसको ज़्यादा प्यास थी। तो गुरु ने कहा कि अब बात समझ में आई? कहा कि समझ में आ गई। बेटा बोले तुमको पढ़ने लिखने की कोई प्यास नहीं है, भले तुम कहते हो कि मुझे प्यास लगी है, प्यास उसको है तुम्हारे छोटे गुरु भाई को, जो ठीक से पढ़ता है, लिखता है, समझता है। और तुम मेहनत करना नहीं जानते हो तो तुम कैसे आगे बढ़ोगे? ये क्या है? विवेक की बातें। इसलिए मेरा कहने का मतलब है आप लोग भी किताबों को पढ़िए, खाली बैठे मत रहिए। जब तक आप अध्ययन नहीं करेंगे आगे की बात नहीं समझेंगे, नहीं समझेंगे तो आगे आप पहुंचेंगे भी नहीं। हमारे गुरुदेव जी ने इतना साहित्य दे दिया है पारख सिद्धांत Kabir पंथ को कि क्या पूछना। और हमारे साहब लोग बताएंगे हमारे गुरुदेव जी की पढ़ाई है कुल क्लास वन कुछ महीने, क्लास टू कुछ महीने। अब लोगों को बताएंगे, कहा कि तुम गप मारते हो, हकीकत यही है। हमारे ram saheb जी पूछ लीजिए, अट्ठारह साल उनकी सेवा में रहे हैं। क्लास वन कुछ महीने, क्लास टू कुछ महीने, ये टोटल उनकी स्कूली एजुकेशन है। अब उनका साहित्य देखेंगे तो आप नहीं समझ पाएंगे कि इतना कम पढ़ा लिखा आदमी, संस्कृत के प्रकांड विद्वान कहना चाहिए, पाली भाषा के अच्छे ज्ञाता, हिंदी के तो है ही है, उर्दू ले लीजिए उनके, अरबी ले लीजिए, अंग्रेजी ले लीजिए। ऐसा क्यों हुआ? मेहनत के बल पर। अब हम मेहनत करना नहीं चाहते हैं, पढ़ना नहीं चाहते हैं, और फिर आगे हम कैसे बढ़ेंगे? ये हमारी अपनी कमजोरी है। तो इसी कमजोरी को क्या है, गुरु दूर करने का काम करते हैं, विवेक दृष्टि देते हैं। हम सोचते हैं कि भाई हमारे पास तो समय नहीं है, समय नहीं है तो आप क्या करोगे भाई? कुछ आप आगे नहीं समझ पाओगे, फिर आगे नहीं समझोगे तो आपके जो बाल बच्चे हैं वो भी नहीं समझेंगे। अपनी परंपरा को बढ़ाने के लिए हमको खा-, हमको शिक्षित होने की ज़रूरत है, समझने की ज़रूरत है। पढ़िए किताबों को, उसमें क्या-क्या लिखा है। ये नहीं है कि केवल सत्संग करके आ जाते हैं। सत्संग करना अच्छी बात है, जाएं, लेकिन इनके साथ-साथ भी हम अध्ययन भी करें। अध्ययन आपको बहुत आगे ले जाएगा। परम पूज्य गुरुदेव जी कहा करते थे, जो कुछ मैंने सीखा समझा उसमें अध्ययन का बड़ा हाथ रहा है मेरा।
बड़ा हाथ रहा है। इतना ही नहीं, Kabir पंथ में पूरे संतों की समाज में, चाहे किसी भी मत पंथ समुदाय का वो संत हो, परम पुरु, परम पूज्य गुरुदेव जी का बड़ा नाम है, अभी भी बहुत जानते हैं। तो मैं कह रहा हूं, गुरु मिला तब जानिए, मिटे मोह तन ताप, हरस शोक व्यापे नहीं, तब गुरु आपे आप। और जब ऐसा गुरु मिल जाएगा, विवेकवान गुरु, तब क्या है, हमको भी विवेक की आंखें देंगे, वो समझ की आंखें देंगे, जिन आंखों से हम भली प्रकार से क्या अच्छा है, क्या बुरा है, क्या मीठा है, क्या खट्टा है, क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, क्या खाना चाहिए, क्या नहीं खाना चाहिए, ये सारी जो विवेक की दृष्टि है हम उनसे प्राप्त कर लेंगे। और फिर देखेंगे पहले से मेरा जीवन कितना हर प्रकार से हल्का फुल्का हो गया है। मेरे जीवन में जो भी, आ, भ्रम थी, भ्रम की बातें थी, मान्यता की बातें थी, और भी कहना चाहिए देवी देवता, भूत प्रेत, लगन मुहूर्त, ये क्या है? ये जाल है, जाल, ठीक है ना। अब इसमें हम फंसे हुए होते हैं, हम नहीं समझ पाते हैं कि हम जाल में फंसे हैं। ये वाणी जाल है। इस वाणी जाल को काट कर आपको निकलना है। अब कैसे निकलेंगे? जब विवेक दृष्टि मिलेगी तब। अब विवेक दृष्टि कहाँ मिलेगी? जब कोई विवेकवान गुरु हम करेंगे तब। तो कुछ देर मैंने आप सबके बीच कुछ कहने का प्रयास किया और यहीं पर अपनी वाणी में विराम देता हूँ। प्रेम से बोलिए सदगुरु Kabir साहेब की जय, संत समाज की, भक्त समाज की जय।
अभी बहुत सुंदर विचार श्रवण कर रहे थे prayagraj Kabir संस्थान से पधारे हुए पूज्य संत श्री वीरेंद्र साहेब जी के द्वारा। अब हमारा ये कार्यक्रम अंतिम की ओर जा रहा है, लेकिन अभी हमें हमारे ही आश्रम के मुख्य संत के विचार सुनना बाकी है। कार्यक्रम के अंत में अब हम निवेदन करते हैं परम पूज्य श्रद्धेय संत श्री Vikas saheb जी से कि आप अपने ज्ञान गंभीर विचारों से हम सबको लाभान्वित करने की कृपा करें।
पूजनीय संत समाज, धर्म प्रेमी बंधुओं, इलाहाबाद से पधारे आदरणीय संत श्री वीरेंद्र साहेब जी और माता बहनों, भक्त समाज, बहुत खुशी की बात है ऐसी गर्मी में भी आप सब लोग सदगुरु Kabir की याद में, सत्संग की याद में, संतों की याद में घर द्वार छोड़ करके और इस भीषण गर्मी में भी ज्ञान चर्चा श्रवण कर रहे हैं। प्रेम से हंसते मुस्कुराते सेवा देते हुए आप सबको धन्यवाद है। और कुछ विचार आप सबके बीच में प्रस्तुत है। सदगुरु Kabir, जैसा कि आप अभी सुने हैं कि 626वीं जयंती है ये। 1556 में संबत विक्री सं, विक्रमी संबत उनका शरीर जन्मा था और 1456 में 1575 में उनका शरीर छूटा था। तो जेठ की पूर्णवासी को वो जन्मे थे, लेकिन हम पहले जन्म मना लेते हैं खुशी के मारे, क्योंकि बड़ी इससे सुविधा होती है कि हम फिर और अपने इलाहाबाद मुख्य संस्थान में पहुँचें, हमारे भक्त लोग भी कभी पहुँचे वहाँ और विद्वानों के विचार श्रवण करें और अपना कल्याण समझें। उसी दिन हम भी मनाने लगेंगे तो फिर वो अवसर निकल जाएगा, तालमेल नहीं। भक्तों को भी अवसर रहता है। आज पहली तारीख को हमारी सुविधा सत्संग समारोह बिना बुलाए ही बहुत ज़्यादा कहते नहीं हैं, प्रेम के मारे स्वाभाविक जिनको गर्ज है वो आते हैं। और कभी भी अपने अपने घरों में छोटा बड़ा मझोल टाइप से Kabir साहब की याद में जयंती मनाएं, भंडारा करें, शरबत बांटें, दान करें, बच्चों को ही अपने घर में कुछ पकवान खिला करके भजन गा लें। कबीर जयंती हो गई। याद करें कि सदगुरु Kabir साहब की जयंती आज हम मना रहे हैं। आइए हम अपने परिवार के दो चार दस लोगों को, बूढ़े बुजुर्गों को सम्मानित करेंगे, अंगमछा बांट करके, कुछ दान करके, कुछ किसी को धोती कुर्ता पहना करके, किसी को भोजन दे करके, ज्ञान दे करके, इस ढंग से कबीर जयंती मनाओ। संत आ जाएं उस दिन तो और अच्छा है। संतों से सत्संग सुने कि कबीर जयंती समारोह हम कर रहे हैं। गुरु पूजा करते हैं और भी अनेक पर्व हैं, बच्चों के जन्म दिवस मनाते हैं। सदगुरु Kabir के जन्म जन्म दिवस मनाने से सबका कल्याण है। अपने अपने बच्चों के मनाने मनाते हैं, ठीक है चलो वो भी एक बार दो बार मना लो, ज़्यादा मत मनाओ। तो महान पुरुषों के जन्म दिवस मनाओ, उनके याद में समाज बदलता है, जीवन बदलता है, लोक परलोक बदलता है। तो ऐसे करके कबीर जयंती उत्सव मनाएं इस जेठ के पूरे महीने में। जैसे जेठ की तपन गर्मी है ना, उस तरह सदगुरु Kabir का बड़ ज्ञान भी बहुत गर्म है, बहुत तेज है। ऐसा प्रकाश है कि चकाचौंध हो जाती है लोगों की आंखें। लोग सोचने लगते हैं गजब के ये साधु हैं, ये कैसे हैं।
एक संस्मरण है यहाँ के हमारे संस्थापक सदगुरु निर्द्वंद साहेब, <clears throat> कर्मा बाजार के पास एक हरिहरपुर गांव है, वहाँ राजकुमार प्रधान, राजकुमार पटेल प्रधान हैं, अभी भी हैं, बूढ़े हो गए हैं लगभग पचहत्तर अस्सी साल के। वो बता रहे थे कि साहेब पूरे गांव में सदगुरु निर्द्वंद साहेब का भक्तों का कब्जा था और जो भगत नहीं थे वो भी निर्द्वंद साहेब को डरते थे। और औरतें भी खेत में अगर घास छीलती होती, अगर बात करती होती दो औरत, तो कहती अरे निर्द्वंद साहेब आ रहे हैं, चुप रहो, चलो साहेब आए हैं बंदगी करने। और घास छोड़कर आके राजकुमार के ट्यूबवेल पर साहेब बैठे रहते तो बंदगी करने आती। कहाँ साहब इतना गजब का प्रभाव पड़ा कि साहेब यहाँ पाँच पाँच महीने दो तीन बार रह गए। ट्यूबवेल पर रहते और आलू भून लेते, आटा सान लेते, उसी कौड़ा में गाड़ लेते, बातें होती रहती। पहली बार जब आए कहाँ इक्कीस दिन मतलब इतना झड़ी चली, कंपटीशन खूब ज्ञान का चला। बस साहेब की बातें ये सुने कि गजब के साधु हैं, भगवान नहीं मानते, देवी देवता सब झूठे हैं, दुनिया मान रही है। वो राजकुमार प्रधान जो हाथ में इधर कलाई बांधते हैं, प्रताप सुल्तानपुर में आश्रम है, दाता साईं आश्रम का, वे एक पंथ है, Kabir से ही जुड़ा हुआ निकला हुआ शाखा है। तो वहाँ के वे भक्त थे, वहाँ कंठी माला नहीं देते हैं और वो पुस्तक लिखी पढ़ी छपी पुस्तक नहीं पढ़ते हैं, हाथ से लिखी पुस्तक आर्स पढ़ते हैं। और वो गांव में नहीं जाते हैं संत किसी के घर में, गांव वाले खुद आते हैं उनके घर में, कोई आ गया तो आ गया, नहीं खाएंगे नहीं। तो इस तरह से परंपरा हो गई। तो बहुत साधु भगत लेके भोजन आते हैं, उसी में भगत खाते हैं, उसी में साधु खाते हैं, किसी के घर नहीं जाते हैं। तो ऐसे पंथ से वे राजकुमार प्रधान थे। तो वो बताए और बताते बताते भावुक हो गए, रो पड़े कि इक्कीस दिन में बार बार यही हो रहा था, गजब के साधु हैं, हम मानने के लिए तैयार नहीं थे। तो साहेब नाराज नहीं होते थे, यही कहते थे कि आओ सत्संग में चलो इलाहाबाद। जब हम वहाँ गए, छोटे से साधु लेकर के बड़े साधु तक, संत श्री निहोरे साहब, संत श्री ज्ञान साहब, सदगुरु पूज्य श्री अभिलाष साहब, तो ऐसे महान पुरुषों के जब विचार सुने, सब संतों के सुने, सब वही बात, सब वही बात। अन्य पंथ के लोग आते हैं उसी बात को पुष्ट करते हैं, बड़े बड़े विद्वान भी। तब हम साहेब की बात माने कि हाँ यही सही है। अब इतना कहें भर गया है कि इतना ये शरीर से क्या क्या पाप नहीं हुआ है। बता रहे थे कि शरीर से क्या क्या हत्या पाप नहीं हुआ है, लेकिन कहा इस समय कुछ नहीं रह गया है। कोई अंधविश्वास पाखंड, कोई मान्यता नहीं, साफ सुथरा हो गई है। धन्य है निर्धुन साहेब, वो कभी भुला नहीं सकते। और आते हैं, इलाहाबाद आते हैं, कुछ संतों को खोज करके विदाई भेंट दे करके चले जाते हैं, कान से बहरे हो गए, कुछ सुन नहीं पाते हैं। यहाँ आते हैं, एक घंटा रहते हैं, मिल मिला करके आंखों से दर्शन करके चले जाते हैं। कहते हैं जब सुनता ही नहीं हूँ तो रहने से क्या फ़ायदा। तो और बहुत सारी संस्मरण की बातें सुनाते हैं, बहुत बढ़िया। बहुत संतों की सेवा किए, बड़े बड़े संत सब, पूज्य गुरुदेव जी भी वहाँ गए, सदगुरु अभिलाष साहब अपने साधु समाज सहित दो एक बार तपसी साहब गए। तो संतों की बातों को सुन करके वो एकदम आश्चर्यचकित हो जाते थे कि गजब है, कहाँ गांव के कई बीस पच्चीस लोग रात भर सत्संग करते थे। साहेब अंतिम में तीन बजे चार बजे कहते थे कि देखो नित्य नियम का समय हो गया, जाओ अपने अपने घर और फिर कल आना। रोज ऐसे कहाँ अठारह बीस दिन तक चला, इक्कीस दिन मान लिए चरणों में गिर पड़े कि महाराज सही है आपकी बात, हम ही लोग सब गड़बड़ हैं और आपकी बात चलेगी, अब हमारी नहीं चलेगी। सदगुरु Kabir की ऐसे बातें, Kabir की बात अटपट लखी न जाए झटपट, जो लखे झटपट तो सब मिट जावे खटपट। याद रखा करो, Kabir की गावा का गावे तो तीन धक्का पावे, अब Kabir की गावा का बूझ है तो तीनों लोग सूझे। इसलिए जो Kabir की बातों को गाओगे तो सब लोग आपको मूर्ख ही बना देंगे और गाली देंगे, कहेंगे यार क्या कैसा धार्मिक आदमी है, कैसा कुछ ना पूजा पाठ करता है, ना कुछ करता है, ना भगवान देवी देवता मानता है, डांटेंगे। लेकिन Kabir की बात जब बूझेंगे ना, तीनों लोक की बातें, आधी साखी Kabir की, चार वेद का जीव। तो आधी साखी केवल अपने जीवन में उतार लीजिए तो सारे वेद शास्त्र धर्म शास्त्र अब पढ़ने की जरूरत नहीं है, आपका कल्याण हो जाएगा। सदगुरु Kabir ने एक बार अपना बहुत बड़ा गोला छोड़ा, तो उसमें मानव समाज के लोग बहुत बड़ी चौंक हुई, चौंक करके कुछ खाइयाँ डांक गए। उसके लिए एक कहानी है। <clears throat> तुर्क देश में अफगानिस्तान पड़ता है, और वहाँ अरबी तुर्की घोड़े अरब के घोड़े और तुर्किस्तान के घोड़े बड़े तेज घोड़े होते हैं, आज भी कहीं कहीं हैं बड़गिया घोड़े जिसको कहते हो। तो वो वहाँ खेती करते हैं, मतलब किसानी करते हैं, घोड़े की वैरायटी तैयार करते हैं। छोटे छोटे जो खच होते हैं घोड़ों के बच्चे, छः महीना, पाँच महीना, छः चार महीना के, जंगल में लेकर एक घेरे में उनको सौ पचास घोड़ों को रखते हैं, खूब खिलाते हैं उनको अच्छे अच्छे किस्म के भोजन <clears throat> आहार। और फिर एक खाई खोदते हैं, फिर एक बहुत दीवार उठाते हैं बड़ी की, फिर खाई खोदते हैं और फिर बहुत बड़ी दीवार उठाते हैं, फिर एक खाई खोदते हैं, फिर एक दीवार उठाते हैं। इस तरह से तीन चार दीवार और खाइयाँ, तीन खाइयाँ बन जाती हैं, अब चार दीवारें बन जाती हैं और उसके अंदर वो घोड़े भीतर पलते हैं। जब खा पी करके दो तीन साल में मजबूत हो गए और इतने बड़े बड़े भयानक मजबूत शरीर के हट्टे कट्टे हो गए, तब वो किसान एक बहुत बड़ा गोला दागते हैं, भयानक आवाज़ होती है। कभी वो खट खुट नहीं सुने रहते हैं घोड़े, इतना चुपके से मौन होकर उनको चारा दिया जाता था, भूसा दिया जाता था, अन्न दिया जाता था, मालिश होती थी, सारी सेवा मौन होकर के, कोई आवाज़ नहीं। अचानक तीन साल में जब वो घोड़े इतना मजबूत हो गए कि उनके जो है रोम रोम में फड़कन होने लगी, ताकत नहीं समा रही थी, तो बहुत बड़ा जब गोला किसान दागा, धड़ाम से जब आवाज़ हुई, इतना चौंके सभी घोड़े कि उसमें तीन वैरायटी के घोड़े निकल पड़े। फर्स्ट नंबर जो था तो तीन खाइयाँ डांक करके एकदम खाई रही, एकदम जंगल में कोई दीवार नहीं, वहाँ घूमने लगा, मस्त झूमने लगा, दौड़ने लगा। लोग उसे देखकर दंग रह गए कि गजब का घोड़ा है, कहाँ से आया है। और दूसरे नंबर का घोड़ा है कि वो दूसरी खाई में घूमने लगा, चौंका तो एक दो खाई डाका, और जो और एक घोड़ा है वो पहली खाई को डांक करके दूसरे में कूद गया, और एक और उछला था वो भी, लेकिन उछला और दर पर गिरा गद्द से। तो तीन तरह के निकल पड़े, फर्स्ट सेकंड थर्ड घोड़े। तो एक का नाम पड़ा लद्दू टट्टू घोड़े, दूसरे का नाम पड़ा <clears throat> वो होते हैं, वो कभो कभो मिलिट्री वाले के काम आते हैं, खूब खाते पीते मस्त बंधे रहते हैं, कभी कभी काम आते हैं। एक तो और होता है कि वो नचाया जाता है, खूब सजाते हैं उसे, उसको बहुत देखते हैं तमाशा, थोड़ा कूटा मारा जाता है वो। और एक और होता है कि सरकार उसे नुमाइश में बुलाती है, लोग उसे देखते हैं, हजारों लाखों लोग उस घोड़े को देखने के लिए आते हैं, उसकी बहुत बड़ी कीमत होती है। तो ऐसे ही चार तरह के समाज में निकलते हैं। जब सदगुरु Kabir का गोला बोला धड़ाम से, तो यहाँ मनुष्य समाज, मानव समाज ये चौंका जोर से, अरे गजब की ये बातें हैं, कौन है ये कहता है ईश्वर नहीं, परमात्मा नहीं, भूत प्रेत नहीं, देवी देवता नहीं, मनुष्य ही आत्मा ही परमात्मा है, मनुष्य ही इंसान ही भगवान है। हमने तो ये दुनिया बनाते हुए सुना है कि कोई परमात्मा है, वही चांद के दो टुकड़े कर देता है और क्या क्या करता है, प्रचार है यही, ये कौन है? चौंके सभी लोग। तो उसमें कुछ विचारवान निकले, कुछ अपने जात पात की खाई को लांघ गए। तो जानते हो, जात पात की खाई को लांघ करके वो भक्त सज्जन सदगुरु Kabir के मार्ग को पकड़ लिए। और कुछ लोग अपने कुल गोत्र और धन पद प्रतिष्ठा के खाई को लेकर के वहीं रह गए। अरे भाई, ये छोट जतिया वाले हैं Kabir पंथ में, और ये गरीब गुरबा हैं, बोरा के झोला बनाए के आवत हैं, कोई उन तरह के अटैची ढनगावे वाली तो लावत नहीं यही। तो इनकर पहचान है कि ये गरीब शाखा है ये Kabir पंथ में। ऐसे लोग सोच करके न पद प्रतिष्ठा के अहंकार खाई से दूर हो पाते हैं, न जात पात की खाई से दूर हो पाते हैं, न अपने कुल कुटुंब की खाई से दूर हो पाते हैं। तो लद्दू टट्टू घोड़े बन के और गोबर माटी पथरा पूजत रह जाते हैं। तो ये घोड़े कौने काम में आवत हैं? भट्ठा ढोवे के, ईंटा ढोवे के काम। उनका का खवावत हैं? काना। और काना खवाए के और कस के काम लेते हैं, पछुआ कट जाते हो, रस्सी लगाए के बांधत हैं, बहुत गत कैडावत हैं। तहीं तुही समय मिला तो दोनों गोड़वा बांध के और तलरी किनारे छोड़ देते हैं, कूद कूद के वो कहूँ दो चार मुंह मार के चर पाता है। ऐसे लद्दू टट्टू घोड़े धर्म के मार्ग में कभी सक्सेस मानव नहीं हो पाते हैं, कभी शांति नहीं पाते हैं। और जो एक डांक गवा, पद प्रतिष्ठा खाई से भक्त होकर के कुछ समझने लगता है। फिर कभी कभी सोचता है बात तो बहुत बढ़िया है भाई, लेकिन अब जात पात में मैं सब जो घुसुर जाते हैं मैं ठीक नहीं है भाई, सब एक पंगत में खाते हैं, तहीं से हमारी क्वालिटी अलग हो जाए के चाहिए। अब देखो यहाँ सब लोग आते हैं, सभी वर्ग के लोग आ जाते हैं, कम ज़्यादा कम ज़्यादा। तो ये कभी यहाँ मेरा निवेदन है हाथ जोड़ करके, जब कभी आओ ना कोई माता बहन हो कोई भाई बंधु हो, जात पात की बात कभी ना पूछना। अगर मैं सुनूंगा तो बहुत खराब मानूंगा और आपके नाम से उपवास कर दूंगा कई दिन तक कि ये बहुत गलत हुआ है, बहुत बड़ा अपराध समझूंगा उसे, हत्या के समान। इसलिए जात पात मत पूछें कि भाई या बहन जी आप कौन बिरादर के हो, ये मत पूछेगा, बहुत बड़ा पाप होता है पूछने से। अपने घर में जब सगाई ब्याह करे हो तो पूछो पाछो। ये संतों का घर है, आश्रम है, यहाँ केवल भक्तों की जगह है, केवल धार्मिकों के लिए जगह है, ये संतों की जगह है। यहाँ आकर के सबका सम्मान सीखो, सबकी सेवा करो। कोई गरीब हो, कोई अमीर हो, कोई दान करता हो, कोई हाथ से सेवा करता हो, कोई झाड़ू लगाता हो, कोई भोजन बनाता हो, सब सेवा कर रहे हैं, सब पुण्य कर रहे हैं, सब पूजा कर रहे हैं, ये समझना। सब ये गुरु जी के भक्त हैं, सब संतों के भक्त हैं, हमारे गुरु भाई हैं, बस ऐसा सम्मान करना और उनकी पूजा से बड़ा सम्मान आपको पुण्य मिलेगा। यहाँ की धरती आकर के मट्टी लगा लेना, ये जहाँ लोग पाँव के नीचे रगड़ रहे हो, मिट्टी लगती है, उस मिट्टी में बैठ जाना और उसे चंदन समझकर मत्थे में लगा लेना कि यहाँ हमारे गुरु भाइयों का, हमारे संत गुरुजनों के चरणोदक हैं, चरण पड़े हैं, इससे बड़ा पुण्य कुछ नहीं हो सकता है। आप बड़े-बड़े तीर्थों में जाते हैं, वहाँ पर पत्थर पाने का दर्शन होता है, लेकिन वहाँ जानते हो सभी तरह के लोग वहाँ जाते हैं। अधिकतम लोग कामी, क्रोधी, लोभी, अहंकारी और अंधविश्वासी, पखंडी, विषयी, लंबट, चोर, उचक्का, जेबकतरा, ये सब पहुँचते हैं और किसी का भला नहीं होता है। मूर्ति का दर्शन करते हैं, केवल पंडा का भला होता है वहाँ। और भी नाम ले लीजिए, पंडा कौनों बन सकत है, तो वहाँ पर उन्हीं का भला होता है और समाज का भला नहीं होता है। आज तक समाज कभी सदियों से जगा नहीं है उस पर जा कर के। संतों के आश्रम में आओ, रूखा सूखा खा करके, दरी में बैठ करके, यहाँ मिट्टी और ज़मीन में बैठ करके और इन महान पुरुषों के त्यागी तपस्वी संतों के सुंदर विचार ग्रहण करो। विचार से जीवन बदलता है। विचार करोगे तो बीड़ी छूट जाएगी, विचार करोगे तो शराब अंडा मांस मछली छूट जाएगा, विचार करोगे तो भूत प्रेत देवी देवता छूट जाएंगे गलत दिशा, विचार करोगे तो ये हमारे भाई बहन सब देवी देवता नजर आएंगे और इनकी पूजा उपासना करके, इनकी सेवा करके अपना जीवन हम धन्य समझेंगे। विचार करेंगे तो, नहीं विचार करेंगे तो बातें कुछ समझ में नहीं आएंगी। इसलिए मेरा निवेदन है कि यहाँ पर आकर के सब बड़े प्रेम से, कभी सपने में भी नाम नहीं लेना, अन्य जगह भी जाओ, रास्ते बीच कभी जात पात मत पूछो, इसका महत्व मत समझो, जानने की कोशिश भी ना करो। देखो इलाहाबाद में हमें तीस बत्तीस पैंतीस साल हो गए, कभी हमसे कभी कोई संत भगत नहीं पूछे हैं और ना कभी हम पूछे हैं, किसी को जानने की कोशिश किए हैं। और ये बचपन से दिल दिमाग से निकल गया था। क्यों निकल गया था? जिस परिवार में जन्म हुआ था वो परिवार पारखी भक्त सदगुरु निर्द्वंद साहेब जी के भक्त थे और गुरु जी मना कर दिए थे कि जात पात कुछ नहीं है, भूत प्रेत कुछ नहीं, जादू मंत्र कुछ नहीं। तो मंदिर पूजने की आदत, कभी हाथ सिर हाथ जोड़ने की आदत, पत्थर पानी में सिर झुकाने की आदत, कभी कब्रिस्तान में डरने की आदत, श्मशान में भय करने की आदत कभी नहीं हुई। जात पात की जो अहम हीनत्व की भावना है वो तो जरा सा छू भी नहीं गई थी। हम केवल इंसान अपने को मानते थे, भक्त मानते थे, गुरु संतों के सेवक मानते थे, बस सब इंसान हैं, सफाई स्वच्छता पर ध्यान देते थे। तो इस तरह इन महान संतों गुरुजनों की बातों को ध्यान दो। तो मैं कह रहा था सदगुरु Kabir का जब ये डंका बजा, गोला छूटा, तो इसी मानव समाज में तीन तरह के लोग निकले। कुल कुटुंब का मोह छोड़ करके निकले, वो बैरागी हो गए, एक नंबर के। उन्हीं लोगों को नुमाइश में देखा जाता है और समाज के लोग उनको देख करके रोशनी पाते हैं, प्रकाश पाते हैं। कुछ जो अपने जात पात का अहंकार छोड़ करके ज्ञान विचार में चलते हैं, वे अपना भला कर लेते हैं, समाज के लिए भी प्रकाश स्तंभ हो जाते हैं, अपने बाल बच्चों के लिए भी संस्कारी बनते हैं, शांति पाते हैं। तो इस तरह से ये कुल कुटुंब की खाई को डाको, जितना बन सके मोह छोड़ो, बहुत उसी मोह लोभ में ग्रसित ना रहो और वहीं प्रेम से जिंदगी जियो घर परिवार में। जात पात की खाई से ऊपर उठो और धन अहंकार मत संप्रदाय के चक्कर में मत पड़ो। तो इस तरह से इन खाइयों को डांक करके, दीवारों को छलांग लगा करके ही हम इंसानियत के धरातल पर आ सकते हैं। ये सदगुरु Kabir की जयंती मनाने का सच्चा, ये सच्ची श्रद्धांजलि है, उनकी यादगिरी है, उनका संदेश है। वे कहते हैं, सकलो दुर्मति दूर करो अच्छा जन्म बनाओ, काग गवन गति छाड़ी के हंस गवन चली आओ। सारी दुर्बुद्धि दूर करो और अच्छा वो आदेश देते हैं, ऐसे नहीं कहते हैं। वे कहते सारी दुर्बुद्धि को दूर करो और क्या करो, जीवन को अच्छा बनाओ, स्वस्थ प्रसन्न और सुंदर बनाओ। और क्या करो, कौआ की चाल को छोड़ करके फिर एक काम और करो, हंस की चाल को चलो। ये उनका आदेश है, डायरेक्ट, वे इसमें कोई मुलाजा नहीं करते हैं। तो हमें अच्छा जीवन बनाने के लिए सत्संग में आना होगा, संत गुरुजनों के विचार को सुने, सत्संग करें। देखो इतना सुंदर माहौल, जो समझेगा वो जानेगा। तमाम लोग यहाँ तो बड़े सहज ढंग से सब कुछ निपटा लिया जाता है और खान पान खर्चा हर्जा कुछ नहीं, थोड़े खर्चे में, थोड़े से दान पुण्य में प्रसाद प्रसाद खान पान का दरी और बैठ का इंतजाम कर लिया जाता है। बड़े बड़े जहाँ करोड़ों के पंडाल बनते हैं, <clears throat> लाखों रुपए दे करके संत गुरुजनों को बुलाए जाते हैं, जहाज से आते हैं, बड़ी बड़ी स्पेशल कारों से आते हैं, वहाँ केवल थोड़ा सा बोलते हैं, कुछ बातें समझ में नहीं आती, भगवान की कहानी सुना करके हर हर बम बम करके चले जाते हैं। समाज ये गरीबों को तो कोई पूछने वाला नहीं है, वहाँ उनके लिए ठौर ठिकाना नहीं है। ध्यान रखना, दो महापुरुष समाज के लिए, आज हम सब के लिए आगे बढ़ने के प्रशस्त मार्ग दिया है। सदगुरु Kabir छठी शताब्दी में, चौदहवीं शताब्दी पंद्रहवीं में आए तो उन्होंने इतना तेजी से डंका बजाया और तेजी से इंकलाब किया तो उसे नव जागरण कहते हैं। नई जागृति आई समाज में और लगभग सवा सौ साल वे अभियान चलाते रहे, अंतिम सांस तक समाज को सेवा करते रहे। और फिर कुछ पीढ़ियां बीत गईं, समाज चल रहा था, सदगुरु Kabir की परंपरा चल रही थी, मार्ग बहुत प्रशस्त हो चुका था, भूमिका अच्छी बन चुकी थी। उसी भूमिका में अनेक राजनीतिक महापुरुष भी आए। वो महापुरुष का नाम सब में से बहुतों का नाम है, लेकिन बाबा साहेब अंबेडकर का नाम एक गजब का नाम है।
तो वे राजनीतिक क्षेत्र में समाज के लिए बहुत दूरगामी रास्ता सुझाया कि सब लोग जागृत बनो, जागो, अपने को इंसान समझो और अपने जीवन जीने की कला को थोड़ा सीखो, तौर तरीका को सीखो, एकता बना के रहो, पढ़ो लिखो, संस्कारी बनो तो बढ़िया रहेगा। आज उस मार्ग को अपना करके बहुत कुछ ये माताएं, ये भाई लोग, बहुत कुछ काम हुआ है, देश की बहुत बड़ी उन्नति हुई है। इसीलिए विद्वानों ने शोधा है कि आज के संविधान में सदगुरु Kabir हैं और सदगुरु Kabir में संविधान है। तो आज का जो संविधान है ये Kabir विचार की विजय है। तो इसलिए सब प्रकार से आज बढ़िया संयोग मिला है और जागृति का समय है। जागो और अंधविश्वास में पड़े नहीं रहना है, ये जात पात के कीचड़ में पड़े नहीं रहना है। हम सब इंसान हैं और सब एक एक बिरादर के हैं। कौन बिरादर? इंसान, मानव बिरादर के हैं। बस सफाई स्वच्छता समझो, एक दूसरे के हमदर्दी बनो, एक दूसरे के सेवक बनो, तो दुख में सहायक बनो, संतों के सत्संग में आओ, विचार सुनो, हर तरह से संतोष प्राप्त करो, शांति प्राप्त करो, तो जीवन धन्य होगा। तो ये मेरा निवेदन है, ये सदगुरु Kabir का संदेश है। और अपने अपने घरों में आयोजन करो, छोटा छोटा, कोई खर्च नहीं है, बिना कोई खर्च के, बिना अगरबत्ती जलाए ही रोज खाते हो, दाल भात में मना लो। दाल भात खा करके सदगुरु Kabir की पांच साखी दस साखी पढ़ करके बच्चों को सुनाओ और बैठो, थोड़ा सा दो रुपया का प्रसाद वहाँ रख लो और फिर कहो बच्चा लीजिए प्रसाद, आज भजन हो गया, आधा घंटा, एक घंटा, दस मिनट कुछ करो। तो इस तरह से Kabir संदेश को सब लोग अपने अपने हृदय में ध्यान रखें। आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद देते हुए मैं अपनी वाणी को विराम देता हूँ और सदगुरु Kabir की याद में अपनी श्रद्धा और अपने जीवन को ही सौंपता हूँ कि सदा इन्हीं विचारों में जीवन बीतता रहे और समाज के लिए कुछ इस शरीर से सेवा होती रहे और कल्याण, अपने कल्याण के लिए, अपने शांति के लिए ये सद्गुण सदाचार संतों के चरण रज इस जीवन में बसे रहें। यही आग्रह है, यही विचार है। बोलिए सदगुरु देव की, सदगुरु Kabir साहेब की, संत समाज की, भक्त समाज की। अंत में एक सदगुरु Kabir का पद है। सदगुरु Kabir का बीजक एक महान ग्रंथ है, उसी का एक छोटा सा पद है।
बंदे कर ले आप निवेरा, निवेरा बंदे कर ले आप निवेरा, बंदे कर ले आप निवेरा, बंदे कर ले आप निवेरा। आपो जियत लखु आपो ठवोरे करू, आपो जियत लखु आपो ठवोरे करो, मुए कहाँ घर तेरा। बंदे कर ले आप निमेरा, बंदे कर ले आप निमेरा। यह अवसर नहीं चेत हो प्राणी, यह अवसर नहीं चेत हो प्राणी, अंत कोई नहीं तेरा, अंत कोई नहीं तेरा। बंदे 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 कर ले आप निवेरा, बंदे कर ले आप निवेरा। कहें Kabir सुनो भाई साधु, कहें Kabir सुनो भाई साधो, कठिन काल का घेरा, कठिन काल का घेरा। बंदे कर ले आप निवेरा, बंदे कर ले आप निवेरा, बंदे कर ले आप निवेरा। बोलिए सदगुरु Kabir साहेब की जय। गुरु आए मोरे भवनाले पायो अंगना, गुरु आए मोरे भवनाले पायो अंगना, गुरु आए मोरे भवनाले पायो अंगना, गुरु आए मोरे भवनाले पायो ना ले पायो अंगना हो पोतायो अंगना, ले पायो अंगना हो पोतायो अंगना, गुरु आए मोरे भवन ले पायो अंगना, गुरु आए मोरे भवन ले अंगना।
पायो
बाहर पोतायो घर अंगना लिपायो, बाहर पोतायो घर
अंगना ले
पायो, बाहर पोतायो घर अंगना लिपायो, बाहर पोतायो
घर अंगना ले पायो।
गैया के घी से जलायो दियना, गैया के घी से जलायो दियना, गुरु आए मोरे ले पायो अंगना, गुरु आए मोरे भवन ले पायो अंगना।
भवन
अंगना हो पोतायो अंगना, ले पायो अंगना पोतायो अंगना, गुरु भवन ले पायो अंगना, गुरु आए मोरे भवन ले हाँ।
आए मोरे पायो अंगना।